Hello everyone guys, welcome back to newindianera and my name is Prashant. और आज हमारा लेक्चर नंबर वन है। इसके पहले हमने लेक्चर नंबर जीरो में बहुत सारी चीजें डिटेल में देखी थी। आखिर इस चैप्टर को सीखने के लिए इंपॉर्टेंट चीज क्या है, क्या है सेल डिवीजन, क्या है गैमेट्स, क्या है वो जर्नी हम इंसानों की, और रिप्रोडक्शन कितने टाइप के होते हैं, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल कैसे होता है, क्या होता है, हमने ये सारी चीजें उन सारे के सारे वीडियो लेक्चर्स में अच्छे से देखी थी। और आज के इस प्यारे से वीडियो में दैट इज लेक्चर नंबर वन के अंदर हम लोग Sexual Reproduction के बारे में पढ़ेंगे, वो भी एनिमल्स के Sexual Reproduction के बारे में। तो नाम सुनते ही Sexual Reproduction का बच्चों के मन में एक अलग ही झंझनाहट सी पैदा होती है और आधे बच्चे एकदम खुश हो जाते हैं कि आए है क्या बात है। ठीक है, तो चलो यार शुरू किया जाता है फिर आज के इस प्यारे से टॉपिक को। तब तक तुम सब बच्चे अपने सारे दोस्तों को इस सेशन को शेयर मार दो, सारे के सारे व्हाट्सएप ग्रुप में, हर जगह टेलीग्राम में, इंस्टाग्राम में जाओ, फटाक से स्टोरी रख दो, टैग कर दो कॉन्सेप्ट बैच को, हैशटैग कॉन्सेप्ट बैच। ठीक है, और चलिए शुरू करेंगे आज के इस लेक्चर को। और तुम सभी बच्चे इस लेक्चर को फटाफट लाइक कर दो यार, सभी लोग लाइक कर दो। और आज तो फिजिक्स का भी लेक्चर होने वाला है सात बजे, वेव ऑप्टिक्स अजय सर लेने वाले हैं, छह बजे या सात बजे लेंगे। ठीक है, तो चलो यार शुरू करते हैं, लेट्स बिगिन। ठीक है, चलो, सो चलो सब लोग फटाफट आ जाओ यार, चलो सब लोग फटाफट आ जाओ और शुरू करते हैं फटाफट। इस सारे के सारे लेक्चर्स को शेयर मार दो सभी दोस्तों में और फिर उसके बाद स्टार्ट करते हैं। तब तक मैं थोड़े बहुत तुम्हारे चैट्स देख लेता हूं। ठीक है, so welcome A B, how are you, कैसे हो Angel, Firoz Sheikh, Mayank Yadav is Singh sir T shirt में आप बहुत अच्छे लग रहे हो, आए है नजर लगा दिया बंदे ने। ठीक है, S J support is saying voice issue, भाई तुम्हारे फोन और ईयरफोन में इशू है, वॉइस में कोई इशू नहीं है। So welcome Amit, welcome Ganesh, welcome Pradeep, Ahmed, Satyam, Anita, कैसे हो स्टेटस, आयशा, मनीषा, वैष्णवी, रॉयल, प्रसाद, निकिता, सरफराज, स्वराज, खुशी, अनीता, कैसे हो Sahil Pawar, how are you Aditya, Prathamesh, कैसे हो Sachin, everyone welcome back again to the newindianera and my name is Prashant. तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस प्यारे से टॉपिक को। ठीक है, तो आज हमारा लेक्चर नंबर वन है। आई होप आप लेक्चर नंबर जीरो अच्छे से देख करके आए हो। तो थोड़ा सा हो जाता हूं मैं छोटा, और छोटा पैकेट करेगा बड़ा धमाका। ठीक है, चलो तो फटाफट सभी लोग नोट्स खोल लो, अपनी टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि ये चैप्टर चैप्टर नंबर वन से भी बड़ा है। जो चैप्टर नंबर टू है ये चैप्टर नंबर वन से भी बहुत बड़ा चैप्टर है भाई। Chapter number two chapter number one से भी बहुत बड़ा चैप्टर है। ये पांच लेक्चर में खत्म नहीं होगा, कम से कम छह से सात लेक्चर लगेंगे इसको खत्म करने में। तो जल्दी जल्दी चलो अब शुरू करते हैं फिर, ठीक है। So let's begin with the topic. Okay guys, चलो प्लीज टाइम पास नहीं करेंगे, और जहां एंजॉयमेंट होगा वहां एंजॉय करेंगे, जहां मस्ती करनी होगी वहां मस्ती करेंगे, जहां पढ़ाई करनी होगी वहां पढ़ाई करेंगे। सो लेट्स बिगिन, क्योंकि चैप्टर तो अपने आप में मजेदार है, बट तुम सबको मैंने कल ही बोला था कि ये चैप्टर जितना मजेदार है, जितना हंसी आती है, उतना ही ये चैप्टर हार्ड है। और इस चैप्टर के नाम बहुत ही डेंजर डेंजर हैं। आधे बच्चों की सिट्टी पिट्टी गायब हो जाती है चैप्टर के नाम सुन के। चैप्टर के अंदर वर्डिंग्स बहुत ही हार्ड है गाइस, तो इस चैप्टर से पंगा मत लेना, जितना मजा है उतना ही सजा भी है, ठीक है। चलो तो शुरू करते हैं फिर आज के इस प्यारे से चैप्टर को। तो गाइस कल थोड़ा सा समराइज करूंगा, क्योंकि बिना समरी के मैं कभी पढ़ाता ही नहीं हूं, ठीक है। <clears throat> तो जैसे कि तुम सब जानते हो कि हमने रिप्रोडक्शन के बारे में देखा था। तो गाइस हमने पढ़ा था कि रिप्रोडक्शन दो टाइप का है, असेक्सुअल है और सेक्सुअल है। अरे ये चीज तो बचपन से सुनते आ रहे हो, ठीक है। लेकिन गाइस हमने कल देखा था कि जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन था, तो किसमें हमने देखा था असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल। तो एनिमल्स के अंदर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या-क्या चीजें होती हैं, कौन सी कौन सी चीजें इसमें नहीं होती। तो पहली चीज तो नो, नो फ्यूजन, दूसरी चीज no involvement of, involvement of, कल सिखाया था, पढ़ के आए हो कि नहीं पढ़ के आए हो, या ऐसे ही मुंह उठा के चले आए सब लोग, ठीक है। No involvement of gametes, no fertilization, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। तो इसमें होता क्या है, इसमें क्लोन्स आर फॉर्म्ड। एक चीज और लिख लो, नो मियोसिस, मियोसिस नहीं होता, ठीक है। इसमें क्लोन्स फॉर्म होते हैं, और जब क्लोन फॉर्म हो रहा है तो मतलब कौन सा सेल डिवीजन हो रहा है, तो माइटोसिस इज ऑकर्स, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। तो ये सारी चीजें याद रखना। तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल में मैंने सारी चीजें लिख दी है ना। इसके दो सबसे इंपॉर्टेंट टाइप्स थे। क्या इंपॉर्टेंट टाइप्स थे असेक्सुअल, मतलब किस किस तरीके से असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो सबसे पहला तरीका था गैम्यूल फॉर्मेशन। तो गैम्यूल कब फॉर्म होता है, जब कंडीशन एकदम खराब होती है। और दूसरा था बड्स फॉर्मेशन के थ्रू असेक्सुअल रिप्रोडक्शन एनिमल में होता है। तो बड्स कब फॉर्म होते हैं, जब कंडीशन ठीक होती है। तो buds formation under favourable condition में होता है, और gemmule formation under non favourable condition में होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। तो गैम्यूल जब कंडीशन खराब हो, बड्स जब कंडीशन सही हो तब, ठीक है। तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में हमने कल ये सारी चीजें अच्छे से सीखी थी, अच्छे से याद है सब बच्चों को? किसी को यहां तक तो कोई डाउट है?
अरे सागर शाहू कह रहे भैया ये कॉन्सेप्ट बैच में पूरा ट्वेल्थ चैप्टर कंप्लीट कराएंगे क्या? अरे तो नहीं, क्या कर रहा हूं मैं भाई, चैप्टर वन पूरा पढ़ा दिया, चैप्टर टू खत्म होने वाला है अभी, और डिटेल में पढ़ा रहा हूं, इतना डिटेल में पढ़ा रहा हूं कि शायद वो तो पढ़ने वाला ही जानता है, बताने की जरूरत नहीं है। फिर भी लेकिन लाइक नहीं करते हो तुम लोग, क्या गुंडा बनोगे यार। सेशन को लाइक नहीं, 264 बंदे देख रहे हैं और 142 लाइक्स है, क्या गुंडा बनोगे यार। यही तो कमी है हमारे महाराष्ट्र के बच्चों में। चलो कुछ नहीं कर सकते। और तीसरी बात यह होती है कि 50 बार चिल्लाता हूं कि नोट्स टेलीग्राम में मिलती है, लेक्चर खत्म होने के 2 मिनट बाद तुरंत नोट्स टेलीग्राम में दे देता हूं, फिर भी बच्चे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करते और फिर बोलते हैं नोट्स दो, नोट्स दो, नोट्स दो। इतना अजीब लगता है कि यार बच्चों को इतना अच्छे से गाइड करता हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उस लिंक में क्लिक करके टेलीग्राम ज्वाइन करना है, वहां पे सारी नोट्स लेक्चर के बाद तुरंत अपलोडेड है, जाओ ढूंढो उसके अंदर। लेकिन नहीं, बेचारे लोग को फिर भी नोट्स चाहिए, तो ले लो नोट्स, बाबा जी का घंटा मिलेगा, अब मैं क्या बोलूं अभी, ठीक है। 20 बार चिल्ला चुका हूं टेलीग्राम में, टेलीग्राम में नहीं, लेकिन तुम लोग को तो वही चाहिए, ले लो, अब मैं क्या कर सकता हूं। चलो ठीक है, कोई ना, आगे बढ़ते हैं। चलो चलो शुरू करते हैं, हम आगे बढ़ो यार। <laughs> उनको डिस्क्रिप्शन बॉक्स ही नहीं पता है, अरे गजब बेइज्जती है। जहां पे इस वीडियो का नाम लिखा है ना, lecture one two reproduction in lower and higher animal, उसमें क्लिक करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। क्या गुंडा बनोगे रे तुम लोग। चलो ठीक है, कोई ना, अब आगे बढ़ते हैं, प्लीज लिसन केयरफुली। चलो आगे बढ़ो फटाफट। तो ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन था, अब शुरू होगा आन बान शान कदरदान जनता जनार्दन, यहां ध्यान दो, sexual reproduction in animal पधार रहे हैं, ठीक है। तो sexual reproduction एनिमल्स में आ रहा है, हाँ मेहरबान जो भी है सब लोग आ जाओ, ठीक है। तो sexual reproduction आ रहा है, तो let's begin with the sexual reproduction in animal. Animal में इंसान भी आते हैं, ध्यान रखना फिलहाल के लिए, ऐसा मत करना भैया हम जानवर हैं क्या, ऐसा नहीं है, बट सेम सेम है। तो sexual reproduction चलो शुरू करते हैं अब। और मैं ट्राई करूंगा कि मैं पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट अच्छे से समझाऊंगा, मैं कॉन्सेप्ट में फोकस करूंगा, ठीक है, ना कि हंसी मजाक थोड़ी बहुत ही होंगी, बट फिर भी मैं पूरा का पूरा सब कुछ अच्छे से आ, इसमें फोकस करने वाला हूं, ठीक है। थोड़ा सा माइक दूर कर लेता हूं, बहुत से बच्चे कह रहे हैं, चलो ठीक है, अब आगे बढ़ो। तो let's begin with the sexual reproduction guys. तो सबसे पहली बात यहां पे जरा ध्यान देना अच्छे से, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो sexual reproduction में क्या होता है, सबसे बड़ी और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है sexual reproduction में कि इसमें इन्वॉल्वमेंट ऑफ, सबसे पहला पॉइंट जो लिख के देना पड़ेगा क्योंकि ये थियोरेटिकल है, इन्वॉल्वमेंट ऑफ गैमेट्स, गैमेट्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। और दुनिया जानती है कि जो गैमेट्स हैं दीज आर दी हैप्लॉइड, यानी कि n is equal to 23 cells होते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है गैमेट्स की कि gametes are the sex cells. तीसरी इंपॉर्टेंट बात, इसे हम दूसरी भाषा में रिप्रोडक्टिव सेल भी कहते हैं। देखो मेरे स्पीड में लिखते चलो, नोट्स बनाते चलो, लिखोगे तभी आगे बढ़ोगे भाई, ठीक है। चलो दूसरी सबसे बड़ी बात कि मैंने कल पढ़ाया था कि हमारे बॉडी के अंदर डिप्लॉइड जर्म सेल प्रेजेंट होता है। आज इसके बारे में अच्छे से समझेंगे। तो ये डिप्लॉइड जर्म सेल का मियोसिस होता है, मियोसिस नाम का सेल डिवीजन होता है और तब जाके गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है। तो यहां पे तुम लिख सकते हो कि मियोसिस, ऐसे मत लिखो, थोड़ा अच्छी भाषा में लिखते हैं, आ जाओ। Gametes are formed through meiosis from germ cell, तो ऐसे लिखो, ठीक है। दूसरी सबसे बड़ी बात, दूसरी सबसे बड़ी बात इसमें क्या होता है, fusion of male and female gamete, इनका फ्यूजन होता है। और इसी के फ्यूजन को हम क्या कहते हैं, इसी फ्यूजन के वजह से हम एक नाम दे चुके हैं और इस नाम है, इसका नाम है एम्फीमिक्सिस। इसी प्रोसेस को एम्फीमिक्सिस कहा जाता है। चलो पेज नंबर बता देता हूं, पेज नंबर 19, पेज नंबर 19 में 2.2 sexual reproduction in animal, वहीं की बात चल रही है। समझ में आ रहा है सब बच्चों को कहां पे चल रहा है सब कुछ, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। पायल ठाकरे कहती सर प्लीज थोड़ा फास्ट। ए भाई इतना फास्ट ले रहा हूं अच्छे से, और कितना फास्ट चाहिए भाई, ठीक है, टेंशन मत लो, मैं मेरे हिसाब से चल रहा हूं। 6 से 7 लेक्चर इसको जाएंगे, जैसे कि 5 लेक्चर में चैप्टर 1 डिटेल में खत्म किया, इसमें ये थोड़ा बड़ा चैप्टर है, इसमें birth control है, चैप्टर नंबर 1 में birth control नहीं था, तो थोड़ा सा ये एक लेक्चर एक्स्ट्रा लेगा, 6 लेक्चर मिनिमम जाएंगे, तो वो टाइम पे होगा। आ, मतलब फास्ट क्यों लेने का जब हम डिटेल में आराम से समझ सकते हैं और उतना ही टाइम जाएगा, तो क्यों फास्ट लेके खत्म करने का, अच्छे से क्लियर करेंगे ना, टेंशन मत लो। देखो कॉन्सेप्ट क्लियर होना इंपॉर्टेंट है पायल जी। अरे ओ पायल, तेरी पायल की छन छन बाजे रे, आगे का नहीं आता, ठीक है। चलो याद रखो अच्छे से। अब यहां पे ध्यान देना, पेज नंबर 19 में ही आगे चलेंगे अभी हम लोग। तो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग जो एनिमल्स होते हैं इनकी जिंदगी में, अब हम बात करेंगे इनकी जिंदगी की, तो सेक्सुअली देखो देखो मैं बुक की लाइन टू लाइन जा रहा हूं और पूरा कॉन्सेप्ट समझाते चल रहा हूं, अपनी बाजू में टेक्स्ट बुक ओपन करके रखने का। सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग जो एनिमल्स हैं, सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग एनिमल्स हैं, इनकी लाइफ की एज ए, एक एज होती है, लाइफ की एज होती है, और इस एज में, इस एज को दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। पहला मतलब अगर मैं कहूं तो लाइफ की एज वर्ड ना लिखो, लाइफ का फेज लिखो। लाइफ के फेजेस होते हैं, है ना, सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स के लाइफ के फेजेस होते हैं। तो इसमें से दो फेज है, पहला है जुवेनाइल फेज और दूसरा है रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी फेज। लिख देता हूं जुवेनाइल फेज, ये सब याद रखो एग्जाम में आता है, जुवेनाइल फेज, और दूसरा है रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी फेज। नाम से ही आधे बच्चों को बाकी की सारी चीजें समझ में आ गई होगी। सब लोग नोट्स बनाते चलो रे भाई, हम लोग ने यहां से शुरू किया था, ये सीखा sexual reproduction क्या होता है, उसमें क्या होता है, और sexually reproducing animal page number 19 में अभी हम हैं। तो गाइस दुनिया के अलग-अलग एनिमल में, मेरी बातों को प्लीज फोकस करके सुनना, हाँ, दुनिया के अलग-अलग एनिमल में ये जो फेजेस की टाइम होती है ना वो अलग-अलग होती है। जैसे कि अगर मैं इंसानों की बात कर, बात करूं तो जुवेनाइल फेज जो होता है ना, अगर हिंदी में लिखूं तो ये बच्चों वाला फेज है, बच्चों वाला फेज। और अगर रिप्रोडक्टिव फेज की हिंदी में बात करूं तो ये जवानी वाला फेज है, जवानी वाला फेज। हिंदी में शुद्ध अगर बताऊं तो यही है। तो जुवेनाइल फेज में यानी बच्चों वाले फेज में क्या होता है, तो इसमें क्या होता है, डेवलपमेंट होता है बॉडी का, डेवलपमेंट ऑफ द बॉडी ये होता है। दूसरी चीज, दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, बॉडी ग्रोथ। बॉडी ग्रोथ होता है इसमें। समझा कि नहीं समझा मैं क्या कह रहा हूं आप लोग को? दिमाग में घुस रही है अच्छे से सारी की सारी बातें। Sir important question of first lesson, ठीक है अभिषेक बंसोड़े मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएगा, टेंशन मत लो, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएगा। केवल सिंह इज सेइंग भैया एम्फीमिक्सिस क्या होता है? अरे अभी तो बताया ना भाई कि कभी भी नया ऑर्गेनिज्म गैमेट के फ्यूजन से, मेल फीमेल गैमेट के फ्यूजन से कोई न्यू लिविंग ऑर्गेनिज्म फॉर्म होता है, एक न्यू ऑफस्प्रिंग कहो, प्रोजेनी कहो या चिल्ड्रन कहो, एक ही बात होती है, तीनों का मीनिंग एक ही है, ठीक है, वो फॉर्म होता है। इसी को हम, इसी सिस्टम को हम कहते हैं एम्फीमिक्सिस। प्लांट के अंदर एपोमिक्सिस होता था, ह्यूमन बीइंग के अंदर एम्फीमिक्सिस होता है, याद रखना। यानी कि फॉर्म, अगर इंग्लिश में कहूं तो formation of new living organism after fusion of gamete. यहां लिख भी देता हूं, आ जाओ, तुम लोग को कंफ्यूजन नहीं रहना मांगता है। देखो, formation of new living organism after fusion. मैं थोड़ा दूर हट जाता हूं, ठीक है, ये देखो लिख दिया, formation of new living organism after fusion. अब शॉर्ट में लिखा हूं, अच्छे से एग्जाम में तुम लोग लिख लेना। तो एम्फीमिक्सिस क्या है समझ गया, fusion of male and female gametes, जिसे रिप्रोडक्शन भी कहते हैं, बात वही है, सिंगैमी, ठीक है। चलो वापस नीचे आ जाता हूं, याद रखो, चलो ठीक है, ध्यान रखना। तो क्लियर हो गया अच्छे से, ओके। तो जुवेनाइल फेज में हर इंसान का, हर एनिमल का दो फेज होता है लाइफ का, एक जुवेनाइल फेज, एक रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी फेज। तो जुवेनाइल मतलब बच्चों वाला, जुवेनाइल का मतलब ही हिंदी में होता है बच्चे, छोटे बच्चे, नन्ना मुन्ना राही हूं, देश का सिपाही हूं। तो इसमें डेवलपमेंट होता है बच्चों का, इसमें बॉडी की ग्रोथ होती है बच्चों की। लेकिन जो हमारा रिप्रोडक्टिव फेज होता है, तो ये कब होगा, रिप्रोडक्टिव फेज कब होगा? After, after, after body growth. जब बॉडी की ग्रोथ हो जाती है तब जाके रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी फेज इंसान के अंदर आती है। मतलब बच्चे लोग, अब बच्चा बड़ा हो गया, समझा, और अब बच्चा अपने जैसा बच्चा प्रोड्यूस कर सकता है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? मतलब अगर हम इंसानों की बात करें तो हम 12 साल तक, टिल 12 ईयर, कब तक? टिल 12 ईयर हम बच्चे होते हैं। 12 साल तक हम कुछ प्रोड्यूस नहीं कर सकते, लेकिन आफ्टर द एज ऑफ 12 हम मैच्योर हो जाते हैं, धीरे धीरे मैच्योरिटी आने लगती है और हम तब अपने जैसे यंग वन को प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि यहां पे लिख सकते हो कि animals can produce young one, यहां पे लिख दो, अच्छे से लिख देता हूं, animals can produce young one, young one sexually, यानी कि सेक्सुअली, यानी कि sexual reproduction करके एनिमल अपने ही जैसे दूसरे एनिमल को प्रोड्यूस कर सकते हैं इस फेज में। और इस फेज की उम्र होती है 12 साल से लेकर के मिनिमम 50 साल तक। यानी कि अब अगर मैं फीमेल में बात करूं तो वो तो 45 ईयर तक ही रिप्रोडक्शन कर सकती हैं। 45 उम्र के बाद फिर फीमेल को कुछ फील नहीं होता और ना ही उनकी बॉडी कुछ रिप्रोड्यूस कर सकती है। लेकिन मेल में तो 90 की एज तक भी चलता है, ठीक है, ऐसा होता है। बट वही चीज है कि मैंने ऑन एन एवरेज लिख दिया, बस इस एज को याद रखना अच्छे से आप लोग। क्लियर है सबको? बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ेंगे हम लोग थोड़ा सा, ये सब कुछ अच्छे से समझ गया, बहुत बढ़िया। चलो तो गाइस, जब कोई इंसान प्रोड्यूस करता है तो रिप्रोडक्शन जब शुरू होता है तो इसके कितने फेज हो सकते हैं? तो इसके जैसे प्लांट वाला में हमने पढ़ा था कि इसमें फर्टिलाइजेशन, तो फर्टिलाइजेशन के पहले प्री फर्टिलाइजेशन, अरे भाई फर्टिलाइजेशन तो होगा लेकिन जब गैमेट ही नहीं बनेंगे तो कैसे फर्टिलाइजेशन करोगे। फिर उसके बाद पोस्ट फर्टिलाइजेशन, मतलब इसको ना तुम अपने से रिलेट करना तब तुमको अच्छे समझ में आएगा। अब अगर मैं तुमसे डिटेल में बताना चाहूं तो जो प्री फर्टिलाइजेशन फेज है तो इसमें क्या होता है, इसमें दो चीजें होती हैं। इसमें होता है gametogenesis. आप कहोगे भैया ये कौन सा प्रोसेस है, तो जेनेसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन या जनरेशन, और गैमेटो मतलब गैमेट्स, यानी कि गैमेट का फॉर्मेशन। पहले गैमेट बनेगा तब ना फर्टिलाइजेशन होगा। अच्छा फर्टिलाइजेशन क्या होता है, तो fusion of, fusion of male plus female gametes, यही हमारा फर्टिलाइजेशन कहलाता है। तो फर्टिलाइजेशन मतलब मेल फीमेल का फ्यूजन। तो भाई उससे पहले मेल फीमेल का गैमेट बनना तो चाहिए तब ना फ्यूजन होगा। और दूसरा गैमेट का ट्रांसफर, गैमेट्स ट्रांसफर। अब मान लो मेल के अंदर स्पर्म बन गया लेकिन वो फीमेल तक पहुंचेगा ही नहीं, तो फिर गड़बड़ हो जाएगी ना भाई। तो भाई मेल के गैमेट को फीमेल तक पहुंचाना जरूरी है। अब पहुंचाएँगे नहीं तो काम कैसे चलेगा, दूर से काम कर लोगे क्या? <laughs> सपोज राहुल इंडिया में रहता है और उसकी प्रिया ऑस्ट्रेलिया में रहती है। राहुल यहाँ से बोलेगा हेलो प्रिया, अरे भाई अपने को फर्टिलाइजेशन करने का है कि नहीं करने का है? <laughs> वो बोलेगी करने का है ना, तो बोलेगा एक काम कर, तू उधर से बैठे रहे, मैं इधर से स्पर्म ट्रांसफर करता हूँ। तो ऐसे थोड़ी हो सकता है भाई, उसके लिए पास आना पड़ेगा, गार्डन जाना पड़ेगा, झाड़ियों के पीछे जाना पड़ेगा, कि हर जगह जाना पड़ेगा भाई, तब जाके फिर फ्यूजन होएगा ना। <laughs> ऐसे दूर से कैसे हो जाएगा, दूर से नहीं हो सकता है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? तो ये सारी चीजें बहुत जरूरी है। तो भाई प्री फर्टिलाइजेशन में गैमेट का फॉर्मेशन और गैमेट का ट्रांसफर होता है, यानी कि गैमेट एक, एक बॉडी से दूसरे बॉडी में पहुंचाना जरूरी है, ठीक है। फिर फर्टिलाइजेशन में क्या होता है, fusion of male and female gametes, and after this fertilization post fertilization होता है। यानी कि पोस्ट फर्टिलाइजेशन में दो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं। पहली चीज क्या है, जाइगोट फॉर्मेशन। क्या होता है, जाइगोट फॉर्मेशन। और दूसरा क्या है, एम्ब्रायोजेनेसिस। एम्ब्रायोजेनेसिस, एम्ब्रायोजेनेसिस बोले तो क्या, जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन, और एम्ब्रायो मतलब स्टेम सेल जो हमारा था, है ना, कल के लेक्चर में बताया था मैंने तुमको, ठीक है। तो ये स्टेम सेल, यानी कि समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? सबसे पहला प्रोसेस क्या है? प्री फर्टिलाइजेशन। दूसरा प्रोसेस क्या है? फर्टिलाइजेशन। और तीसरा फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा जरूरी है। राहुल इराले कह रहे भैया मेरा नाम मत लो। अरे राहुल तुम्हारा ही नाम है क्या? आज 2018 से पढ़ा रहा हूं, तब से मेरी जिंदगी में राहुल और प्रिया आ रहे हैं जिंदगी में। तो क्या तुम्हारा नाम थोड़ी राहुल है? ठीक है, <laughs> राहुल तुम्हारा नाम है क्या? राहुल और प्रिया ये मेरे लेक्चर के दो फेमस प्राणी हैं। इन प्राणियों के बिना रिप्रोडक्शन खत्म नहीं हो सकता कभी भी। जैसे कि बाइबल पढ़ोगे तो एडम्स और ईव्स करके कोई तो दो बंदे थे, और अगर हिंदू धर्म के हो और हिंदू धर्म में अगर पुराण पढ़ोगे तो मनु और शतरूपा ये दो इंसान थे जिन्होंने जिंदगी शुरू की थी। वैसे ही prashantbhaiya के newindianera में राहुल और प्रिया इन्होंने रिप्रोडक्शन शुरू किया है। तो जितने राहुल हो वो तुमको थोड़ी बोलता हूं मैं, और जितने प्रिया हो तुमको थोड़ी कहता हूं। वो तो राहुल प्रिया मेरे लेक्चर के बहुत बड़े प्राणी हैं। इन प्राणियों के बिना रिप्रोडक्शन खत्म नहीं हो सकता। तो अपने ऊपर मत लेते जाओ भाई, और किसी को बुरा लगेगा तो कान में ईयरफोन लगा लो, ठीक है, बट, uh, डिटेल में ही पढ़ाऊंगा मैं, मैं पहले ही कहता हूं। चला आता शुरू करूया। सगळ्यां सगळे पब्लिक इकडे बघा, <laughs> अभी यहां ध्यान दो, ठीक है। तो pre fertilization, fertilization and then after that post fertilization. तो इन सब में क्या होता है आपको डिटेल में समझाना अच्छे से, इस बात को ध्यान रखना। गाइस आपको पता है हम इंसानों में ना, हम इंसानों में ब्रीडिंग करने की एक फैसिलिटी होती है। अगर मैं आपको बताऊं, मतलब कि यहां पे जो एनिमल्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, they show breeding pattern, they show breeding pattern. अब अगर ब्रीडिंग पैटर्न की बात करूं तो दो तरीके का ब्रीडिंग पैटर्न दिखाते हैं। एक होते हैं सीजनल ब्रीडर, एक होते हैं सीजनल ब्रीडर और एक होते हैं कंटिन्यूअस ब्रीडर, कंटिन्यूअस ब्रीडर, ठीक है। तो जो सीजनल ब्रीडर्स हैं, सीजनल ब्रीडर्स बोले तो कौन? जैसे गधा, बकरी, शीप, यानी कि जैसे कि शीप, जैसे कि गधा यानी डोंकी, जैसे कि गोट यानी बकरी, ये सब कुछ ये सीजनल ब्रीडर्स हैं। मतलब कि अब आपके गांव में अगर बकरी होगी तो ऐसा थोड़ी है कि बकरी कभी भी झाड़ी के पीछे जाएगी और एक बेबी लेके आएगी, ऐसे थोड़ी होता है। बकरियों में फिक्स रहता है कि गर्मी के मौसम में ही प्रोड्यूस करेंगे, ठंडी के मौसम में प्रोड्यूस करेंगे या तो बारिश के मौसम में प्रोड्यूस करेंगे। इनका, इनका भाई रोल फिक्स है। लेकिन जो हम इंसान होते हैं ना, हम इंसान जो हैं यहां पे ह्यूमन बीइंग्स, और एप्स यानी बंदर लोग। हम ऐसे लोग हैं कि हम कंटिन्यूअस पब्लिक है, अपना कभी भी मन करेगा तभी शुरू हो जाने का। मतलब भाई बस बाहर बारिश हो रही है, घर में पकोड़े रखे हैं और बाजू में और कुछ है तो भाई शुरू हो जाने का। मतलब अपने को टेंशन नहीं है, बारिश में ही करेंगे, ठंडी में करेंगे, गर्मी, अरे भाई जब जैसा माहौल दिख गया तब माहौल के हिसाब से शुरू हो जाओ। तो वी आर कंटिन्यूअस ब्रीडर, ठीक है, मतलब हम कभी भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये माहौल के ऊपर निर्भर करता है कि हम कब क्या करेंगे, ठीक है। हमारे में तो भाई आजकल के वीडियो बहुत वायरल होते हैं, बहुत से लोग स्कूल के बाथरूम में खड़े रहते हैं, तो भाई कुछ भी कर सकती है पब्लिक, भाई तुम जानते नहीं हो, ठीक है। आजकल न्यूज में बहुत कुछ आता है, चलो कोई ना। तो यहां तक की बातें समझी, अभी भी हम पेज नंबर 19 में हैं। ओके लेट्स बिगिन, आगे बढ़ते हैं सभी लोग। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं गाइस। अभी तक तुमने मेरे शब्दों में ध्यान दिया होगा, प्लीज फोकस हियर। अभी तक हमने, प्लीज ध्यान दो अच्छे से, अभी तक हमने किसमें फोकस किया, हम बार बार एनिमल की बात कर रहे थे, मैंने कहीं भी ह्यूमन वर्ड यूज नहीं किया कि breeding in human beings, sexual reproduction in human beings. मैंने किसमें बात किया गाइस, मैंने बात किया sexual reproduction in animal, breeding pattern in animal, है ना। हमने यही बात की ना अब तक, यानी कि, अ, लाइफ फेजेस इन एनिमल, मैं एनिमल की बात कर रहा था। लेकिन now we are going to talk about human reproduction. अब हम किसकी स्टडी करने जा रहे हैं, अब हम शुरू करने जा रहे हैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन। अब हम खासकर, यानी कि अभी तक तो सिर्फ हम एनिमल की बात कर रहे थे, एनिमल में कोई भी आ सकता है, गाय भैंस बिल्ली कुत्ता कुछ भी आ सकता है, लेकिन now we are talking about humans, specifically इंसान की बात करेंगे अब हम, ठीक है। इस बात को ध्यान देना अच्छे से। चलो ओके, एक कहता है मैथमेटिक्स लो भाई, कॉन्सेप्ट बैच की प्लेलिस्ट बनाओ। हाँ हाँ सब बना दूंगा, टेंशन मत लो, पहले ध्यान दो, अभी पढ़ाई में ध्यान दो प्लीज। तुम सबको मैथ्स और, अ, कॉन्सेप्ट बैच की प्लेलिस्ट की टेंशन है, मेरे को भी टेंशन है, बना दूंगा मैं, वो दो मिनट का काम है, लेकिन ये डेढ़ घंटे का लेक्चर है, इसमें थोड़ा फोकस करो। ह्यूमन रिप्रोडक्शन चालू हो गया, अब यहां ध्यान दो, कोपचे में बैठ जाओ ईयरफोन लेके और नोट्स लेके, समझा। ह्यूमन रिप्रोडक्शन शुरू हो गया मतलब समझ गया ना क्या शुरू हो गया है, बहुत जरूरी बात। अगर तुम सब इंसान हो तो ध्यान देने का, खुद के रिप्रोडक्शन के बारे में समझो, तुम्हारी बात चल रही है। और अगर तुम नहीं कर सकते हो तो फिर बात की बात है भाई, दूर। ईयरफोन लगाने का, कोपचे में बैठने का, ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ने का है तो ज्यादा इधर उधर ध्यान नहीं देने का, और सिर्फ यूट्यूब में रहने का, गूगल बीगल में आके कुछ भी सर्च मत करने लगना, फोकस करना इधर पे। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके चलो लेट्स बिगिन, ठीक है। तो ह्यूमन रिप्रोडक्शन की जब हम बात करते हैं तो इंसान कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं? क्या इंसान असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है? तो नहीं भाई। तो इंसान कैसे रिप्रोड्यूस कर सकता है? Human produces, human reproduces Reproduces sexually. इंसान को इस चीज में बहुत ही मजा आता है, यानी कि इंसान रिप्रोड्यूसेस सेक्सुअली, इंसान सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है। और रिप्रोड्यूस करने के, प्लीज ध्यान दो अच्छे से, हां, रिप्रोड्यूस करने के कुछ सीक्वेंशियल स्टेप्स हैं। देयर आर सेवन। इस तरीके से आपको कोई नहीं पढ़ाएगा। देखो मजा भी आ रहा है और कितनी अच्छी नोट्स भी बना के दे रहा हूं, समझा रहा हूं डिटेल में, प्लीज फोकस भी करना। चैप्टर बहुत ही हार्ड है, जितना मजा आ रहा है उतना हार्ड भी है। वो तो मेरे पढ़ाने का तरीका ऐसा है कि मजा आ रहा है, वरना मैं चाहूं तो एक भी मजा तुमको नहीं आएगा, हंसी थोड़ी भी नहीं आएगी। लेकिन वो क्या है ना, थोड़ा सा हंसी मजाक इंपॉर्टेंट है और चैप्टर के वर्ड्स बहुत ही डेंजर हैं। तो there are seven sequential steps. Reproduction करने के लिए सात सीक्वेंशियल स्टेप्स होते हैं और मैं आपको इन सारे के सारे सातों सीक्वेंशियल स्टेप्स को शुरू से लेके एंड तक अच्छे से बताऊंगा। तो जैसे कि सबसे पहला स्टेप है हमारा, सबसे फर्स्ट स्टेप है gametogenesis. सबसे पहला स्टेप है gametogenesis. फिर उसके बाद दूसरा स्टेप है, गैमेट तो बन गया, तो दूसरा स्टेप है इंसेमिनेशन। पूरा चैप्टर यहीं पे सीख लोगे, वैसे ओवरव्यू की बात करूंगा मैं, हाँ? ठीक है। तीसरा है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। फिर इसके बाद चौथा स्टेप है हमारा, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसे हम लोग कहते हैं जाइगोट फॉर्मेशन। लग रहा है लिख ही नहीं पाऊंगा इतनी जगह में। जाइगोट फॉर्मेशन पेज नंबर 19 में अभी हमें पहले ही बोल रहा हूं। और पांचवा स्टेप है हमारा एम्ब्रायोजेनेसिस, एम्ब्रायोजेनेसिस। छठवां स्टेप है हमारा, सिक्स्थ स्टेप है जो, उसे कहते हैं जेस्टेशन। और सबसे लास्ट वाला सातवां कहां लिखूं? सातवां लिखने के लिए जगह ही नहीं बची, थोड़ा इसको ऊपर खिसका देता हूं ना, तब बचेगी जगह। ठीक है, आजा आजा प्यारे पास समारे, ये लो, अपने पास सब आइडिया है भाई, जगह बनाने आना चाहिए। सातवां स्टेप है हमारा, सातवां स्टेप है parturition. ये बेबी प्रोड्यूस हो गई, pregnancy होती है इसमें, ठीक है। ये सारे के सारे सातों स्टेप्स हमने डिटेल में सीख लिए, क्लियर है, पूरा लिख डाला मैंने, ठीक है। तो इन सातों स्टेप को अपने दिमाग में अच्छे से बिठा लो, क्लियर। इन सातों स्टेप को आ जाओ, सातों स्टेप के बारे में थोड़ी सी डिटेल में बातें करते हैं। तो बच्चा पार्टी, गैमेटो, gametogenesis में क्या होता है? तो gametogenesis में होता है फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स। हम पहले क्या सीखेंगे? Formation of gametes.
आ जाओ डिटेल में देखना। इनसेमिनेशन मतलब क्या? मतलब कि ट्रांसफर ऑफ गैमेट्स, मतलब गैमेट मेल से फीमेल में जाएगा। राहुल इंडिया में बैठा है, प्रिया पाकिस्तान में, तो कैसे काम चलेगा? तो ट्रांसफर ऑफ गैमेट्स इसमें होता है, गैमेट्स एक जगह पे दूसरे जगह, उसके लिए झाड़ी के पास जाना पड़ता है। इंटरनल फर्टिलाइजेशन यानी कि यहां पे क्या होगा, fusion of male and female gamete, male plus female gamete, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। जाइगोट फॉर्मेशन में डिप्लॉइड, डिप्लॉइड जाइगोट का फॉर्मेशन होता है, ध्यान रखना अच्छे से। फिर एम्ब्रायोजेनेसिस में क्या होता है? एम्ब्रायोजेनेसिस में क्या होता है? Formation of embryo, formation of embryo. मैं थोड़ा इस साइड आ जाता हूं तब तुमको बराबर दिखेगा। तो फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रायो फ्रॉम, अच्छा कहां से? फ्रॉम जाइगोट। पूरा शॉर्ट में लिख के दे रहा हूं। जेस्टेशन में क्या होता है? Development, development of baby mother के यूटेरस में, ठीक है। और parturition में क्या होता है? pregnancy. ढोल बजाओ हरि गुण गाओ, राम जी के निकली सवारी। नहीं, ये गाना नहीं गाते ना अपन, कौन सा गाना गाते हैं? सज रहे भोले बाबा निराले दूल्हे से, निराले दूल्हे से, मतवाले दूल्हे से, सज रहे भोले बाबा निराले दूल्हे से, सज रहे। <laughs> ठीक है, तो घर में बेबी आती है तो फिर ऐसे ही गाना बजेगा, तो इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। तो these are the seven steps. इन सातों स्टेप में हमारे इंसानों का, हम सभी इंसानों का रिप्रोडक्शन कंप्लीट होता है। गैमेट बनने से लेकर के, प्लीज ध्यान देना जरा अच्छे से, गैमेट बनने से लेकर के pregnancy तक का हमारा ये सात स्टेप है और जिसमें ह्यूमन का रिप्रोडक्शन होता है। आप सब बच्चों को पूरा का पूरा सातों स्टेप अच्छे से याद हो गया? जल्दी बोलो सब बच्चे, फटाफट कमेंट बॉक्स में बोलो, जल्दी लाइक करो सेशन को जल्दी फटाक से सब लोग। और ये बताओ कि पूरे के पूरे सातों स्टेप आपको याद है? आपको पता है हम इस पूरे चैप्टर में इस सातों स्टेप को सीखने वाले हैं। Guys, you will not believe, we are going to study these seven steps in this chapter only. और यही तो पूरा चैप्टर है, आप सबको यह याद होना चाहिए, वो भी सीक्वेंस में याद होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पहले parturition याद किया फिर gametogenesis याद किया, ऐसे नहीं, पूरा सीक्वेंस में याद होना चाहिए, ठीक है। चलो, Iffat Khan is saying sir you are army, thank you so much, you are my army. <laughs> Okay चलो लेट्स बिगिन। ओके ठीक है, आगे बढ़ते हैं अभी। अब गाइज आपके सामने एक क्वेश्चन ये उठता है, आपसे मैं एक सवाल पूछना चाहूंगा, आपसे मैं एक सवाल पूछना चाहूंगा कि आप मुझे एक बात बताओ कि ठीक है भाई, there are seven sequential steps, of the human reproduction, जिसमें सबसे पहला है फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स। तो ये गैमेट फॉर्म कहां होता है? ये गैमेट दिमाग में फॉर्म होता है क्या? हाँ, दिल में फॉर्म होता है क्या? लीवर में फॉर्म होता है क्या? किडनी में फॉर्म होता है क्या? नहीं। तो there is specific organ, specific organ for the formation of gametes. और हम सबसे पहले इसी स्पेसिफिक ऑर्गन के बारे में स्टडी करेंगे, फिर हम स्टार्ट करेंगे gametogenesis. Are you getting my point और not? Hello everyone, are you getting my point और नॉट? तो अभी हम अपना step number 1 that is gametogenesis शुरू नहीं करेंगे। हम क्या शुरू करेंगे बच्चा? हम सबसे पहले यह देखेंगे कि ये गैमेट कहां बनता है, उसके बारे में हम डिटेल में सीखेंगे। हम बाद में देखेंगे कि गैमेट कैसे बनता है। आपको मेरी ये लाइन समझ में आई अच्छे से? अभी हम पहले ये देखेंगे कि ये गैमेट कहां और कैसे बनता है, बाद में हम पढ़ेंगे कि गैमेट क्या होता है, सारी चीजें। ओके, बहुत बढ़िया, चलो शुरू करते हैं। तो स्पेसिफिक ऑर्गन की जब बात आती है तो अभी भी पेज नंबर 19 में ही सब बच्चे रहना। पेज नंबर 19 ह्यूमन रिप्रोडक्शन का सेकंड पैराग्राफ शुरू करने जा रहा हूं। ह्यूमन रिप्रोडक्शन का पहला पैराग्राफ हो गया पेज नंबर 19 में, ब्लू कलर में लिखा हुआ है ह्यूमन रिप्रोडक्शन। अब उसका सेकंड पैराग्राफ में सब बच्चे आ जाओ, जहां पे लिखा हुआ है the gametes, sperms and eggs are produced by primary sex organs, वहां पे आ जाओ। तो गाइज हमारे इंसानों के अंदर ध्यान देना, देयर आर स्पेसिफिक ऑर्गन्स। क्या होता है? स्पेसिफिक, स्पेसिफिक ऑर्गन्स। आपको पता है इन ऑर्गन में दो टाइप के ऑर्गन्स होते हैं। एक होता है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स। अच्छा, अभी हम बात करेंगे स्पेसिफिक ऑर्गन्स में। वैसे ऑर्गन्स तो बहुत सारे होते हैं, बट उसमें से हम सिर्फ किसकी बात करेंगे? सेक्स ऑर्गन की। अब लीवर भी तो एक ऑर्गन है ना, हार्ट भी तो एक ऑर्गन है, है ना, ऐसे ब्रेन भी एक ऑर्गन है, लेकिन हम सिर्फ कौन से ऑर्गन की बात करेंगे? सेक्स ऑर्गन्स की, जिसमें से पहला है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन और दूसरा है secondary sex organ. Secondary sex organ, देखो कितना अच्छे से बता रहा हूं, वही पेज नंबर में अभी रहना सब लोग, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। तो चलो बात करते हैं कि प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहला है testis and ovary, these are the primary sex organs, and other than, other than primary sex organ, sex organ, all the organs are organs are secondary sex organs. याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है। याद रहेगा सब बच्चों को? बहुत बढ़िया। चलो यहां तक की सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी और आप सारे बच्चों को सब कुछ याद भी होगा। ठीक है, बात करते हैं कि ह्यूमन बीइंग के अंदर जो टेस्टिस है ये मेल का पार्ट है। जैसे प्लांट के अंदर एंथर था मेल का पार्ट और ओवरी फीमेल का पार्ट है, जैसे वहां पर भी ओवरी ही थी फीमेल का पार्ट। बहुत बढ़िया। बात करेंगे जो यहां पर मेल है ये क्या प्रोड्यूस करेगा? ये मेल गैमेट प्रोड्यूस करता है, यानी प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स ही गैमेट्स बनाते हैं। और ये क्या करेगा? ये फीमेल गैमेट को ये प्रोड्यूस करेगा, इससे बनेंगे। याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है। सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन की चलो अब हम थोड़ी सी बात करते हैं। तो सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन की जब हम बात करते हैं तो सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स क्या डिसाइड करते हैं? सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स क्या डिसाइड करते हैं? ये सेकंड, थोड़ा अच्छे से लिखता हूं, ऊपर लिखता हूं क्योंकि दो चीज लिखनी है मुझे यहां पे। ये secondary sexual characters, secondary sexual characters को ये डिफाइन करते हैं। क्या डिफाइन करते हैं? Secondary sexual characters. इसका मतलब यह हुआ कि जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स हैं ये हमारे अंदर गैमेट्स बनाते हैं, और जो सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स हैं ये हमारी पहचान करवाते हैं कि भाई कौन मेल है कौन फीमेल है। तो हमारे शरीर के अंदर जो सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन है, ऑर्गन है, इससे क्या आता है? इससे प्रोड्यूस होता है सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर। समझा? जिसे तुम दूसरी भाषा में कह सकते हो सेकेंडरी डायमॉर्फिक, डायमॉर्फिक कैरेक्टर। चलो बात करते हैं, तो अब हम ये बात करेंगे बच्चा पार्टी कि मेल के अंदर ये कौन से कौन से कैरेक्टर हैं और फीमेल के अंदर ये कौन से कौन से कैरेक्टर्स हैं। ठीक है, अब जरा यहां पे सभी लोग अच्छे से ध्यान देना। ठीक है, नाउ लेट्स बिगिन। तो गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इन मेल, ध्यान दो अच्छे से, प्रेजेंस ऑफ बियर्ड। दूसरी चीज presence of stage, then hair on chest. ये तीन चीजें याद रखना। एंड अच्छा एक चीज और इंपॉर्टेंट है, हार्डनिंग ऑफ वॉइस। ये तीन चार चीजें अच्छे से समझ के रखो। अपना फीमेल के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ब्रॉडनिंग ऑफ पेल्विक गर्डल। ये क्या होता है अभी समझाऊंगा। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हाई पिच इन वॉइस। तीसरी चीज इनलार्जमेंट ऑफ ब्रेस्ट। इस बात को अच्छे समझ के रखना। तो सारी की सारी चीजें क्लियर हो गई सभी लोगों को, यहां तक कि सब कुछ अच्छे से क्लियर है, ठीक है। यहां पे जरा ध्यान देना, ठीक है, क्लियर है कि नहीं क्लियर है यहां तक की सब बातें? चलो, तो ये सारी की सारी चीजें आपको अपने माइंड में अच्छे से बिठा के रखना है। क्लियर है यहां तक सब कुछ? थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बातें करेंगे, यहां पे जरा ध्यान दो सभी लोग, ठीक है, ध्यान दो। ये पेल्विक गर्डल क्या होता है, तो अब हम बात करेंगे थोड़ी सी फिगर की, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से, इस तरीके से यहां पे फिगर्स अवेलेबल होती है। तो जस्ट वेस्ट की मैं यहां पे बात कर रहा हूं, वेस्ट की। तो यहां पे जो एक बोन होती है बड़ी सी, जो पूरे के पूरे वेस्ट को कंट्रोल करती है, मतलब सपोर्ट प्रोवाइड करती है। तो ये जो पूरी की पूरी यहां का एरिया है इसे कहते हैं पेल्विक गर्डल। तो जितना ब्रॉड यहां पे फीमेल्स में होता है पेल्विक गर्डल, उतना मेल में नहीं होता, ठीक है। इस बात को अच्छे से याद रखना, क्लियर है, समझ के रखो अच्छे से। बस यही चीज यहां पे बताया गया है और कुछ भी नहीं। क्लियर हो गई सारी की सारी बातें? अरे तुषार भाई ये क्या भेज रहा है, ठीक है, क्लियर है ना सब कुछ? इस बात को ध्यान देना। These are not sex organs, these are the characters, ठीक है, इस बात को याद रखो अच्छे से। चलो यहां तक की सारी बातें क्लियर है। A B saying high pitched voice भी करके दिखाओ। तो वो फीमेल लोग रहती है ना, आप सपोज that कोई फीमेल अगर मान लो कहीं पर भी, मान लो कहीं भी आ, पार्लर वाले, पार्लर होते हैं ना, पार्लर वो लोग करवाते हैं, क्या बोलते हैं उसको, पार्लर ही बोलते हैं ना, ब्यूटी ब्यूटिशियन के यहाँ पे जाते हैं वो लोग। तो वहां पे कैसे जाते हैं वो लोग, ठीक है, वो लोग क्या बोलेंगे, हेलो भैया हमें दो किलो की लिपस्टिक दे दो, <laughs> चार किलो मेकअप, पांच साड़ी और चार सूट, <laughs> यही बोलेंगे ना। This is all about high pitched voice, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। तो ये सारी चीजें रियलिटी होती हैं, तो इसे हाई पिच वॉइस कहते हैं, ठीक है। और बाकी का तुम्हें सब पता ही है, बाकी सब तो तुम, तुम्हारा ध्यान वहीं रहता है, बाकी सब तो तुम्हें मालूम ही है। Pelvic girdle, enlargement of breast and many things, है ना। चलो ठीक है, तो यहां तक की बातें ध्यान रखना, ठीक है। तो दो चीजें मैंने आपको बता दी है जो समझ के रखना। तो सेवन सीक्वेंशियल स्टेप्स अभी शुरू हुआ नहीं है, gametogenesis, insemination, internal fertilization, zygote formation, embryogenesis, gestation, parturition, these are the seven steps, ठीक है। ये शुरू अभी नहीं हुआ है। gametogenesis कहां होता है? कुछ स्पेसिफिक ऑर्गन्स में, और वो कौन सा ऑर्गन है? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। ये कहां होता है अभी सब बता दिया मैंने, यहां पे ध्यान देना, testis and ovary and many things. Secondary sex organs के थ्रू कैरेक्टर्स क्रिएट होते हैं, तो इस सबको अच्छे से डिटेल में आई होप यहां तक आपको सब कुछ समझा होगा।
ठीक है, चलो यहां पे समझ के रखना, इंपॉर्टेंट था। अब बढ़ेंगे आगे की बातें शुरू करेंगे, ठीक है। चलो तो अब हम सबसे पहले किस ऑर्गन की बात करेंगे? हमने यहां पे देखा testis and ovary, so now we are going to start with testis, ठीक है। और टेस्टिस कहां होता है? टेस्टिस होता है, यहां थोड़ा ऊपर लिखता हूं मैं, ह्यूमन मेल reproductive system में, ह्यूमन मेल reproductive system में। उसी तरीके से ओवरी भी है जो कि ह्यूमन फीमेल reproductive system में होता है। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को थोड़े टाइम बाद बताऊंगा अच्छे से डिटेल में, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। चलो तो आप लोग अपने बुक के पेज नंबर 20 में आ जाओ। सब लोग कहां पे आ जाओगे? बुक के पेज नंबर 20 में। और मैं आप लोग को एक डायग्राम लेके आता हूं और वो डायग्राम आपके सामने फटाफट दूंगा, जिससे कि आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। जस्ट वेट अ सेकेंड, ठीक है, जस्ट एक मिनट रुक जाओ सब लोग, क्योंकि वो डायग्राम तुम्हारे ट्वेल्थ की बुक में अच्छे से नहीं दिया हुआ है। वो डायग्राम किधर दिया हुआ है ये देखो, मेरे को मैं क्रॉप करके लेके आता हूं, क्योंकि उस डायग्राम के बिना शायद ही तुम कुछ समझ पाओगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट अगर समझना है, यहां देखो ये डायग्राम की अपन बात कर रहे थे, ये डायग्राम इज रियली इंपॉर्टेंट, ठीक है। समझ रहे हैं अच्छे से मैं क्या कह रहा हूं? अतुल दरवाजा बंद कर दो, ठीक है। चलो गाइज अजय सर आ चुके हैं और अजय सर अभी लेक्चर भी तुम्हारा लेंगे थोड़े टाइम बाद, मेरे लेक्चर के बाद अजय सर का लेक्चर रहेगा, ठीक है। तो ये डायग्राम के बिना आपको नहीं समझेगा, और ये डायग्राम आपके क्लास ट्वेल्थ में नहीं दिया हुआ है और इसलिए थोड़ा सा समझने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। चलो यहां पे जरा ध्यान देना अच्छे से, लिसन केयरफुली। तो अब जो ये टेस्टिस है, ये टेस्टिस किधर प्रोड्यूस होता है? ह्यूमन मेल reproductive system में, ह्यूमन मेल reproductive system में। कहां पे? ह्यूमन मेल reproductive system में। ये एसी कुछ ज्यादा ही ठंडी दे रही है, अपने को गर्मी चाहिए, रिप्रोडक्शन पढ़ रहा है, ठंडी की क्या जरूरत है, गर्मी की जरूरत है ना। चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। Now listen carefully. तो गाइज यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ह्यूमन मेल reproductive system में, तो ये इसमें क्या होता है, दो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। अब देखो ये ये टॉपिक थोड़ा हार्ड है, अब हार्डनेस शुरू होगी, टफनेस जो है, प्लीज हेलो एवरीवन, सबसे एक अनुरोध है, एक सबसे रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है कि सभी बच्चे प्लीज ध्यान दो। ह्यूमन मेल reproductive system जो है, यहां से टफनेस शुरू हो रही है चैप्टर की, प्लीज ध्यान दो अच्छे से जरा। टफनेस शुरू हो रही है चैप्टर की, अब चैप्टर थोड़ा हार्ड बनेगा, ठीक है। अरे हाँ यार सलिल, बना दूंगा स्ट्रेटजी वीडियो, तुम्हारा तो स्ट्रेटजी वीडियो में दिमाग चल रहा है, मैं यहां पे पूरा का पूरा चैप्टर बता रहा हूं और आप उधर स्ट्रेटजी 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 घुसा रहा है लड़का ये। अरे दे दूंगा स्ट्रेटजी, पहले जो सिखा रहा हूं वो नहीं सीख रहा है और स्ट्रेटजी चाहिए इसको। अरे मिल जाएगी भाई, मिल जाएगी तुम्हारी स्ट्रेटजी, तुम्हें मिल जाएगी, पहले पढ़ाई में ध्यान दो, कॉन्सेप्ट सीखो पहले, स्ट्रेटजी स्ट्रेटजी बाद में भी सीख लोगे, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। तो चलो, तो ह्यूमन मेल reproductive system में दो सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन होते हैं। क्यों चाहिए पेन? एक मिनट रुक जाओ गाइस जरा, ये लो पेन। हाँ यहां ध्यान दो, दरवाजा बंद कर देना ना। यहां ध्यान दो, ह्यूमन मेल reproductive system में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है सबसे पहले एक्सटर्नल जेनिटालिया और दूसरा है इंटरनल जेनिटालिया। याद रखना प्लीज, हाँ अब जो शुरू कर रहा हूं प्लीज ध्यान देना। सबसे इंपॉर्टेंट है, एक है एक्सटर्नल जेनिटालिया और एक है इंटरनल जेनिटालिया, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो बता रहा हूं कि एक्सटर्नल जेनिटालिया के अंदर सिर्फ दो ही चीजें आती हैं। एक तो तुम्हारा सबसे इंपॉर्टेंट हथियार जिसे तुम कहते हो पेनिस, और दूसरा है उस हथियार को ताकत देने वाली चीज जिसे तुम कहते हो स्क्रोटम, ठीक है। अभी हम सिर्फ मेल की बात कर रहे हैं, अपन फीमेल की बात बिल्कुल भी नहीं कर रहे। तो सबसे पहला जेनिटालिया में एक्सटर्नल की बात कर रहे हैं, बाहर से जो दिखता है। अब बाहर से तुमने देखा ही होगा बहुत जगह, बाहर से दिखता है जो, अभी अंदर की बात अपन नहीं कर रहे, हम लोग कहां की बात कर रहे हैं, बाहर से जो दिखता है। तो बाहर से पेनिस और स्क्रोटम सिर्फ दिखता है, बाकी कुछ नहीं दिखता। ज्यादा देखने की कोशिश मत करना वरना टूट टाट जाएगा, फिर टेंशन में आ जाओगे, डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, ठीक है। तो याद रखना, तो पहला है पेनिस और दूसरा स्क्रोटम। अब बात करेंगे इंटरनल जेनिटालिया की। तो इंटरनल जेनिटालिया में बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारी चीजें। अब मैं अगर गिनाने जाऊंगा तो तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है इंटरनल जेनिटालिया में। तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज में कौन सी कौन सी? टेस्टिस, दूसरा है एक्सेसरी, एक्सेसरी डक्ट, तीसरा एक्सेसरी, एक्सेसरी ग्लैंड, ठीक है। ध्यान देना जरा सभी बच्चे अच्छे से, जो जो मैं सिखाते जा रहा हूं यहां पे, ठीक है। ये तीन चीजें सबसे इंपॉर्टेंट है इंटरनल जेनिटालिया में। एक्सेसरी डक्ट के अंदर बहुत सी चीजें होती हैं। आज मैं आपको पूरा का पूरा पहले लिखवा के देता हूं क्योंकि ये बहुत जरूरी है। तो देखो, तो सबसे पहले एक्सेसरी डक्ट के अंदर क्या-क्या इंक्लूडेड है। तो सबसे पहले है रीटे टेस्टिस।
यहां पे लिख देता हूं मैं। सबसे पहले है रीटे टेस्टिस, then वैस इफरेंशिया, इन सबकी स्टडी डिटेल में अभी करेंगे अपन। फिर उसके बाद है एपिडिडाइमिस, फिर उसके बाद है एपिडिडाइमिस के बाद, एपिडिडाइमिस के बाद है वैस डिफरेंस, और वैस डिफरेंस के बाद है यूरेथ्रा। और अगर एक और बात की बात करूं मैं, एक छोटी सी और इंपॉर्टेंट बात है, तो उसे कहते हैं इजैकुलेटरी डक्ट। यूरेथ्रा के पहले इजैकुलेटरी डक्ट, ये सब दिखाऊंगा कहां होता है, बस आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना। मैं थोड़ा खुद को ऊपर उठा के यहां रख लेता हूं, चलो ठीक है, ध्यान रखो। नाम है, नाम याद करना पड़ेगा। एक्सेसरी ग्लैंड के अंदर क्या होता है? तीन चीजें, और तीन चीजें कौन सी कौन सी हैं? सेमाइनल वेसिकल, ये सबको डिटेल में समझाऊंगा। दूसरा है प्रोस्टेट ग्लैंड, और तीसरा है काउपर्स ग्लैंड। सोचो, ऐसा आपको किसी ने कभी सिखाया ही नहीं होगा, ठीक है। जितना अच्छे से पूरा पूरा डिटेल में क्लियर कर रहा हूं कॉन्सेप्ट को, मैं पूरे कॉन्सेप्ट को मैं क्लियर करके दे रहा हूं। आप समझ रहे हो मेरी बातें मैं जो कह रहा हूं? सोचो कितना अच्छे से हम डिवाइड कर रहे हैं। आप सोचो, ह्यूमन मेल रिप्रोडक्शन में पेनिस, स्क्रोटम, एक्सटर्नल जेनिटालिया है, और इंटरनल जेनिटालिया में टेस्टिस, एक्सेसरी डक्ट और एक्सेसरी ग्लैंड, तीन चीजें ही आती हैं। लेकिन इन तीन चीजों के भी अलग अलग पार्ट हैं। एक्सेसरी डक्ट के पूरे छह पार्ट हैं और एक्सेसरी ग्लैंड के पूरे तीन पार्ट हैं। याद रहेगा। चेतन कहता है भैया जेनिटालिया का मतलब क्या होता है? जेनिटालिया का मतलब जेनाइटल्स, जेनाइटल्स। अब कैसे हिंदी में बोलूं यार, ये फंसा दिया मेरे को। <laughs> अरे समझो ना यार, जेनिटालिया मतलब अभी, अरे यार अभी इतना भी बताने का क्या <laughs> हिंदी में कैसे बोलूंगा मैं? <laughs> अरे वही, जब तुम बाथरूम में जाते हो फिर उसके बाद क्या होता है, <laughs> उसी की बात कर रहा हूं। अरे जेनिटालिया मतलब ऑर्गन, वही वही जो दिखता है बाहर से। <laughs> क्या बोलने का यार इसको, क्या गुंडा बनेगा ये। <laughs> अब ये भी बताऊं हिंदी में, हिंदी में नहीं बोल सकता क्योंकि जेनिटालिया इंग्लिश में ही ठीक है, उसके एक शब्द अगर हिंदी में बढ़ाया ना तो फिर सीधा टेंशन में आ जाएगा, ठीक है, ध्यान रखो अच्छे से। तो ये नाम याद रखो पहले, ये सारी चीजें होती हैं, ठीक है। तो, तो समझ जाओ अभी। <laughs> रानी सिंह कहती है क्यों सर क्यों नहीं बताओगे? अरे अरे मतलब अभी समझो यार। <laughs> अभी क्यों नहीं बताऊंगा, मुझे हिंदी में थोड़ा अजीब लगेगा बोलने में यार ना, मैं भी इंसान हूँ, मेरे लेक्चर भी मेरे गांव के लोग बड़े बुजुर्ग भी देखते हैं, बोलेंगे ये बहुत बड़ा हो गया है, क्या बोल रहा है ये, चप्पल उप्पल उठा के मरवाओगे क्या मेरे को, ठीक है। सोसाइटी अपनी बड़ी डेंजर है, मेरे को बोलने में कुछ शर्म नहीं है क्योंकि वो तो पार्ट है हमारे शरीर का पार्ट। अभी हाथ है तो हाथ बोलता हूं ना, आंख है तो आंख बोलता हूं ना, तो वो बोलने में टेंशन नहीं है मेरे को। लेकिन जब पब्लिक चप्पल मार के दौड़ाएगी उसका टेंशन है यार, सोसाइटी से कौन पंगा लेगा, समझा कि नहीं समझा? तो अब तो समझ गया होगा ना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नहीं तो फिर राहुल प्रिया का एग्जाम्पल देना पड़ेगा। <laughs> वही ना यार, ये भी। चलो लेट्स बिगिन। तो समझ गया होगा जेनिटालिया क्या है, इशारे वही इशारे ही बहुत काफी हैं। चलो ठीक है। सो गाइज अब यहाँ पे देख, एक लड़का कहता है भैया उसको छुपा के रखते हैं ना। <laughs> अरे भाई कहाँ से गंडा, कहाँ से गुंडा बन के आया है, छुपा के रखते हैं। अरे हाँ भाई सही कहा, छुपा के रखते हैं। <laughs> बोलता है छुपा के रखते हैं भाई ये। <laughs> ठीक है। <laughs> हाँ सही कहा, सही कहा, ठीक है। नाउ तो गाइज अब तुम्हारी टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग मैं नहीं जाऊंगा यहां से, क्यों? थोड़ा सा देखो पढ़ाऊंगा टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग ही, बट थोड़ा सा सीक्वेंस चेंज करने जा रहा हूं। मैं सबसे पहले एक्सटर्नल जेनिटालिया के बारे में पढ़ाऊंगा, फिर मैं इंटरनल जेनिटालिया के बारे में पढ़ाऊंगा। तो आपकी टेक्स्ट बुक में जो पेज नंबर 20 में आप लोग हो, यहां पे इंटरनल जेनिटालिया की बात किया है, मतलब कि हमारे जेनिटल के अंदर क्या चीजें होती हैं। और यहां पे हम बात करने जा रहे हैं एक्सटर्नल जेनिटालिया की। तो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप सब पेज नंबर 22 में आ जाओ। हम दो ही लाइन का, दो ही पैराग्राफ का आंसर है, ज्यादा बड़ा नहीं है, बट फिर भी हम इसको अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। ध्यान दो जरा अच्छे से। तो आप सब बच्चों से एक रिक्वेस्ट है कि आप सभी बच्चे जल्दी से पेज नंबर 22 में आ जाओ और वहां पे एक ऑप्शन लिखा है डी एक्सटर्नल जेनिटालिया, ऐसा करके ऑप्शन लिखा होगा, उसी ऑप्शन में आपको आना है, एक्सटर्नल जेनिटालिया। दो ही पैराग्राफ का क्वेश्चन का आंसर है, ज्यादा बड़ा नहीं है और एग्जाम में आपके आता है ये, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना चाहिए। चलो फटाफट सब लोग आ जाओ, ठीक है। अरे राहुल सब समझाऊंगा स्क्रोटम क्या होता है, वही तो पढ़ाने जा रहा हूं, लेकिन नहीं तुमको तो बहुत ही जल्दी सीखने का है। बोल रहा हूं पेज नंबर 22 में आओ तो वो नहीं समझता है। मेरे चैप्टर खत्म होने के बाद कहना कि भैया ये चीज नहीं समझाया आपने, अभी तो मैं खुद पढ़ा रहा हूं ना, तो पढ़ो ना, काहे टेंशन ले रहे हो, ठीक है। ठीक है, बहुत बढ़िया अंजलि, सही कहा तुमने। चलो अब हम शुरू करेंगे एक्सटर्नल जेनिटालिया के बारे में, ठीक है। किसके बारे में शुरू करेंगे? एक्सटर्नल जेनिटालिया।
तो एक्सटर्नल जेनिटालिया मतलब कहने का मतलब बताऊं क्या है, बाहर से क्या क्या दिखता है सीधा, ठीक है, समझ में आया कि नहीं समझ में आया, इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। चलो, तो बाहर से सिर्फ दो चीजें दिखती हैं। बाहर से कितनी चीजें दिखती हैं? जब तुम देखोगे ना, अब कैसे देखोगे वो तो तुमको पता है, तो तुम जब देखोगे तो तुमको दो ही चीजें दिखेंगी, एक पेनिस दिखेगा और एक स्क्रोटम दिखेगा। तो चलो सबसे पहले अपन किसकी स्टडी करेंगे, पेनिस की, जिसकी मतलब वो कहते हैं ना, दुनिया है मेरे पीछे लेकिन मैं तेरे पीछे, अपना बना ले मेरी जान, हाय मैं तेरे कुर्बान। तो it is the it is copulatory organ. आए है आए है है <laughs> ठीक है, तो it is the copulatory organ. जरा ध्यान दो अच्छे से, कॉपुलेशन का मतलब क्या होता है? अब देखो, जैसे पढ़ाई है ना, फिर उसके बाद लिखाई, <laughs> अब आगे समझ जाओगे तुम लोग खुद ही। कॉपुलेटरी, कॉपुलेशन मतलब क्या होता है? तो पढ़ाई, लिखाई, बिनाई और, और भी आगे अब तुम समझ जाओ फिर, ठीक है। तो ऐसे ही होता है, वही है कॉपुलेशन, <laughs> ठीक है। चलो <laughs> अभी भाई आधे बच्चों को समझाने के लिए क्या करेंगे, अभी आपने को समझाना पड़ता है, ठीक है। चलो ठीक है, तो कॉपुलेटरी ऑर्गन है, मतलब इस बात को अच्छे से ध्यान रखना। इसके बाद ये होता कैसे है, मतलब दिखता कैसे है ये, तो it is a cylindrical and muscular with, यहां पे लिखता हूं आगे मैं, it is cylindrical and muscular, मतलब कि अगर कभी फ्यूचर में तुम्हें पता चले कि भाई इसके अंदर बोन होती है क्या, तो नहीं, इसमें हड्डियां नहीं होती, मस्कुलर होता है, ये मसल से बना होता है। तो ऐसे मत कहना कि ये टूट जाएगा, ये टूटेगा नहीं, ये तोड़ देगा, ठीक है, ऐसे होता है। <laughs> तो ये सिलिंड्रिकल और मस्कुलर होता है। मेड विद, किससे बना होता है ये, अब जो लिखने जा रहा हूं ये एग्जाम में आता है, ठीक है। Made with three bundles of erectile tissue, made with three bundles of erectile tissue. Erectile tissue का मतलब क्या होता है बच्चा पार्टी? इरेक्टाइल टिश्यू का मतलब होता है कि एक ऐसा टिश्यू जो स्टैंड हो सके, जो खड़ा हो सके। अब समझ गया अच्छे से, इस बात को ध्यान रखना अच्छे से, ठीक है। तो एक ऐसे टिश्यू जो स्टैंड हो सके, जस्ट खड़ा हो सके, मतलब इरेक्ट हो सके, इरेक्ट मतलब खड़ा होना। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो वो कौन सी कौन सी इरेक्टाइल टिश्यू है, ध्यान दो अच्छे से, प्लीज ध्यान दो। तो ये दो तरीके की इरेक्टाइल टिश्यू है। सबसे पहली इरेक्टाइल तीन टिश्यू होती है, तो जिसमें से जो दो टिश्यू है यानी कि पेयर में, पेयर में पोस्टेरोलैटरल, टिश्यू है। और दूसरी कौन सी है? ए मिडल, मिडल लेयर, एक मिडल लेयर है। मतलब समझा मैं क्या कह रहा हूं? पेयर मतलब दो होता है, तो दो लेयर पीछे और साइड में होती हैं और एक बीच में लेयर होती है। चलो इन लेयर का नाम क्या है? तो सबसे पहला नाम क्या है, यहां पे लिखूंगा साइड में, सबसे पहला नाम है कॉर्पोरा कवर्नोसा। कॉर्पोरा कवर्नोसा, ठीक है, ध्यान रखना। और दूसरा नाम क्या है, दूसरा इसी का कॉर्पस स्पॉन्जियोसम, ठीक है, जो लिख के देना उसको अच्छे से याद रखना। कॉर्पस नाम बोला था ना, बहुत डेंजर है, स्पॉन्जियोसम, ऑसम, ऑसम है, ऑसम, स्पॉन्जियोसम, बहुत मजा आएगा, ठीक है, आगे बढ़ो। और मिडल लेयर में कौन सी मिडल लेयर है? मिडल लेयर में सबसे इंपॉर्टेंट, यहां पे जरा ध्यान देना अच्छे से, टिश्यू देखो यहां पे जो कॉर्पस स्पॉन्जियोसम है ये मीडियन लेयर है एक्चुअली, और कॉर्पस कव-, कॉर्पोरा कवर्नोसा ये खुद में दो लेयर होती हैं। इसको थोड़ा सा मुझे अलग करके मिटा के लिखना पड़ेगा, एक मिनट। हाँ ये इसी का पार्ट है, चलो एक ही जगह लिख दिया तो कोई ब-, बुराई थोड़ी है। यहां पे इसको लिखना पड़ेगा कॉर्पस, कॉर्पस स्पॉन्जियोसम यहां पे आएगा, ठीक है। मतलब जो कॉर्पोरा कवर्नोसा है ये ही पोस्टेरोलैटरल लेयर है, इस बात को अच्छे से ध्यान रखना। चलो ठीक है, इस चीज को थोड़ा सा कंफ्यूजन है, मतलब मैं थोड़ा साइड हो जाता हूँ, कहाँ बैठूं मैं, मेरे को खुद ही नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि तुमको दिखना भी चाहिए ना। हाँ यहाँ बैठ जाता हूँ, चलो ठीक है, अब याद रखना अच्छे से, ठीक है, क्लियर हो गया अच्छे से यहां तक की सारी बातें। अब आगे बढ़ता हूं। आपको पता है पेनिस के जस्ट ऊपर एक स्वेलन टिप होती है। क्या होती है? एक स्वेलन मतलब फूगी हुई टिप होती है। तो इसके ऊपर क्या होती है कि in front, in front there is swollen tip. इस स्वेलन टिप को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं ग्लैंस पेनिस। आ जाओ डायग्राम बनाता हूं। तो कुछ इस तरह से होता है। अब डायग्राम कैसे बनाऊंगा? दुनिया है मेरे पीछे लेकिन मैं, ये तो टेढ़ा मेढ़ा बना दिया रे मैंने। <laughs> मुझे लग रहा है टेढ़ा है किसी का तो। <laughs> अपना बना ले मेरी जान, हाय मैं तेरे, हाँ सही रास्ता बन गया भाई, ठीक है। तो this is the glans penis, ठीक है, ध्यान रखना। And this is the penis. आ जाओ, और इसकी लेयर की बात करेंगे, अपने को बहुत सारी डिटेल में चीजें सीखनी है। अपन इसकी लेयरिंग की थोड़ी सी बात करते हैं, ध्यान दो अच्छे से। तो जो इसकी लेयर की बात करने जा रहे हैं अभी अपन, यहां देखो अच्छे सभी लोग प्लीज लिसन केयरफुली। तो जो इसके पास दो लेयर है, तो जो सबसे आउटर लेयर है इसी को कहते हैं कॉर्पोरा कवर्नोसा, और जो इनर लेयर है इसे कहते हैं कॉर्पस स्पॉन्जियोसम। याद रहेगा? आप ये बताना था मुझे, इसलिए मैंने ये डायग्राम बनाई। चलो, ये जो सबसे आपने देखा होगा, देखा होगा तो अच्छी बात है, जो ये वाला पार्ट है इसे अपन प्रीप्यूस कहते हैं, प्रीप्यूस। आई होप आपको ये सब याद होना चाहिए, आई होप आपको ये सब याद होगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो इसे अपन कहते हैं प्रीप्यूस, ठीक है। सबको अच्छे से याद रहेगा, किसी को कोई डाउट है? अरे योगेश वाघ मारे, आगे से भी मारेंगे पीछे से भी मारेंगे। ससुरा यहां पे चैट बॉक्स को प्रपोज टिंडर साइट बना लिया है, अंजलि को प्रपोज कर रहा है ये। हट फालतू आदमी, टिंडर का साइट बना लिया, <laughs> प्रपोज मार रहा है फ्री में। टिंडर में पचास रुपए का मेंबरशिप लेना पड़ता है, यहां फ्री में प्रपोज मार रहा है। अरे क्या पता अंजलि वाकड़ी निकली तो क्या करेगा फिर, उसका हाथ ऐसा बैंड रहेगा, देखने गया है क्या प्रपोज मार रहा है यहां बैठ के। थोड़ा पढ़ाई लिखाई में ध्यान दे बेटा, ठीक है, खाली फोकट का टेंशन ले रहा है। <laughs> ठीक है, चल यहां देखो अभी अच्छे से, ठीक है। तो यहां तक आपको सब कुछ अच्छे से समझ गई होगी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, क्लियर हो गया ना सब कुछ बच्चों, किसी को कोई डाउट नहीं है ना, ध्यान रखना अच्छे से, ठीक है। चलिए, तो ये सब कुछ पेनिस के बारे में हमने बहुत कुछ सीखा, एग्जाम में आएगा, आप आई होप आप सब बना दोगे। अब हम देखने जा रहे हैं एक्सटर्नल जेनिटालिया में स्क्रॉटम के बारे में। आखिर ये स्क्रॉटम क्या चीज होती है, तो अब हम सीखेंगे स्क्रॉटम के बारे में कि ये स्क्रॉटम ससुरी कौन सी बड़ी बला है, ठीक है। आ जाओ, स्क्रॉटम के बारे में सीखेंगे। अरे अमन, अमन कार्लेकर रिपीट करने के लिए वापस से वीडियो देख लेना, ठीक है, वही वही चीज को रिपीट मत करवाओ, चैप्टर बहुत बड़ा है, टाइम पास नहीं करने का है। स्क्रॉटम की बात करते हैं, तो स्क्रॉटम क्या होता है? इट इज अ लूज, अच्छे से लिखता हूं थोड़ा बुलेट पॉइंट्स में, जैसे एग्जाम में लिखने में मजा आए। Loose, loose pouch like structure, नहीं क्या जो पेनिस के नीचे होता है वही, उसी की बात कर रहा हूं। तो लूज पाउच लाइक स्ट्रक्चर, ये जो स्ट्रक्चर है ये पिगमेंटेड होता है, पिगमेंटेड बोले तो अलग ही कलर का होता है, मतलब कि इंडिया में mostly it is black in colour, ठीक है, मतलब पूरे इंडिया में सब का, क्योंकि this is the secondary sexual character, सभी का ब्लैक ही रहेगा, कोई भी ऐसा दुनिया में इंडिया में नहीं आ, जिसका लाल पीला नीला रहेगा, ठीक है, इस बात को ध्यान देना अच्छे से। ये कहां रहता है, इसका लोकेशन क्या है, तो lying behind, behind the penis, behind the penis. ये बात पहली बात याद रखना। चलो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसमें क्या होती है, there are two scrotal sac. अब ये क्या होता है बताता हूं। Divided by, divided by median layer. अब ये क्या होता है शुरू को सबको समझाता हूं। मीडियन लेयर, और इस मीडियन लेयर को क्या कहते हैं, मीडियन लेयर को क्या कहते हैं, ट्यूनिका, ट्यूनिका डार्टोस। अब ये क्या होता है आ जाओ समझाता हूं। देखो तो ये कुछ इस तरह से दिखता है। दुनिया है मेरे पीछे लेकिन मैं तेरे पीछे, अपना बना ले मेरी जान। तो देखो यहां पे ये जो बीच की लेयर है इसे कहते हैं ट्यूनिका डार्टोस, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, ये जो स्ट्रक्चर है, ध्यान दो अच्छे से, ये स्ट्रक्चर है, यही है स्क्रोटम। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, ये जो खाली जगह है ना, ये खाली जगह, ये खाली जगह है, अभी इसमें कुछ डालूंगा मैं, ठीक है, ये खाली जगह को अपन क्या कहते हैं, इस खाली जगह को स्क्रोटल सैक, स्क्रोटल सैक कहते हैं। इसी स्क्रोटल सैक में ये क्या है, टेस्टिस है। ये क्या है गाइस, ये टेस्टिस है, ये रहता है, याद रहेगा आपको। चलो आगे बात करते हैं। ये टेस्टिस कनेक्टेड होता है विद the scrotal layer. ये जिस चीज से कनेक्टेड रहता है, ये कनेक्टेड क्यों रहता है, ये कनेक्टेड इसलिए रहता है क्योंकि अपना टेस्टिस जो रहता है ना स्क्रोटम के अंदर, वो उठ के भाग ना जाए किधर भी, इसलिए, ठीक है। तो ये इसका नाम क्या है, ये है क्या चीज, तो ये जो चीज है ना, ये फाइब्रो मस्कुलर, मस्कुलर बैंड। और इस बैंड का नाम जानते हो क्या है? इस बैंड का नाम है गुबर्नकुलम, गुबर्नकुलम, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। तो ये I hope आपको यहां तक का सारा स्ट्रक्चर अच्छे से याद हो गया होगा। याद रहेगा सबको? सबको याद रहेगा? गुबर्नेकुलम इसका नाम होता है, याद रहेगा क्या सबको? ये फाइब्रोमस्कुलर बैंड होती है और ये बैंड जो है ना, ये इसका नाम है गुबर्नेकुलम। ये किसको कनेक्ट करता है? टेस्टिस को और उस स्क्रोटम की लेयर को कनेक्ट करता है।
चलो आगे की हम बात करते हैं, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात अब बताने जा रहा हूं। ये हमारे जो टेस्टिस हैं, ये जो हमारा टेस्टिस है ये स्क्रोटम में आया, लेकिन ये कहां से आता है? तो जब एक छोटा सा मेल बच्चा मदर के पेट में होता है तो छठवें महीने में, सिक्स्थ महीने में, सिक्स्थ मंथ में, सिक्स्थ मंथ में, एग्जाम में नहीं लिखोगे चलेगा, सिक्स्थ मंथ में मतलब फिफ्थ सिक्स्थ मंथ में, सबका अपना अपना डिपेंड करता है। तो इस मंथ में कहां से? एब्डोमेन से, एब्डोमेन से कहां पे आता है? स्क्रोटम में आता है। क्या होता है, इसे क्या कहेंगे? डिसेंड होता है, ये डिसेंड होता है। डिसेंड की स्पेलिंग मैंने रॉन्ग लिख दी, डिसेंड, डिसेंड होता है। और किसकी हेल्प से डिसेंड होता है? तो ये डिसेंड होगा इंग्वाइनल कैनाल के थ्रू, इंग्वाइनल कैनाल के थ्रू। यानी कि सबसे पहले टेस्टिस, ये जो दो टेस्टिस होते हैं ये हम इंसानों के, हम इंसानों के पेट में बनते हैं, एब्डोमेन में। और जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है, दो महीने के हम होते हैं, चार महीने के होते हैं, पांच महीने के होते हैं मदर के यूटेरस में, तो ये वहां से निकल के और स्क्रोटम में आ जाते हैं। समझा अच्छे से, याद रहेगा। अगर मान लो बच्चा किसी के अंदर प्रॉब्लम आ जाए कि ये जो आया ना उधर से ऊपर से निकल के टेस्टिस स्क्रोटम में, अगर मान लो ये हुआ ही नहीं, ये हुआ ही नहीं, तो एक बीमारी हो जाती है उस लड़के को, और इस बीमारी को कहते हैं क्रिप्टोर्चिडिज्म। क्रिप्टोर्चिडिज्म, इस बीमारी का नाम क्या है? क्रिप्टोर्चिडिज्म। ये बीमारी हो जाती है, और जिस लड़के को ये बीमारी होती है वो बेचारा स्टराइल हो जाता है, मतलब वो कभी बच्चा प्रोड्यूस नहीं कर सकता। समझा अच्छे से मैं तुम्हें क्या कह रहा हूं? याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है। याद रहेगा हमेशा, ये लाइनें याद रहेंगी हमेशा। किसी बच्चे को कोई डाउट है, कुछ भी थोड़ा सा डाउट है क्या? स्क्रोटम एक्सटर्नल जेनिटालिया का पार्ट है, याद रहेगा सबको। किसी को कोई डाउट है? बोलो फटाक से, जल्दी बोलो, किसी को कोई डाउट है क्या? चलो अब यहां पे ध्यान देना। तो स्क्रोटम के अंदर जो टेस्टिस है, अब स्क्रोटम के थोड़े से टेम्परेचर की बात कर लेते हैं। टेम्परेचर, तो ये हमेशा दो से तीन डिग्री सेल्सियस बिलो होता है, बिलो, ठीक है, बॉडी टेम्परेचर से हमेशा दो से तीन डिग्री सेल्सियस बॉडी टेम्परेचर से बिलो होता है। इस बात को अच्छे से याद रखना। तो फाइनली हमने एक्सटर्नल जेनिटालिया को पढ़ लिया।
ठीक है, इतना ही था, बस इतना ही है एक्सटर्नल जेनिटालिया। ठीक है, इतना ही है, पेज नंबर 22 में छोटा सा लिखा हुआ है, बस इतना ही था। अब हम शुरू करेंगे इंटरनल जेनिटालिया। किसी को कोई यहां तक डाउट है तो पूछ लो। हमने एक्सटर्नल जेनिटालिया कवर कर लिया जो कि बहुत ही छोटा पार्ट है। अब शुरू करेंगे इंटरनल जेनिटालिया जो अपने आप में बहुत बड़ा पार्ट है, और अगर आपने थोड़ा भी फोकस नहीं किया ना तो यह आपको बिल्कुल भी नहीं समझने वाला, मतलब आपको तब ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, और मैं चाहता हूं कि ये आपको समझ में आए। ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। अगर आपने नहीं समझा ना तो आपको थोड़ा भी समझ में नहीं आएगा, मैं आपको पहले ही बता देता हूं। और देखो समझ में कब आएगा, जब आप इस पूरी चीजों को याद रखोगे, मतलब कि पेनिस क्या होता है, कहां होता है, कैसा होता है, है ना, प्रीप्यूस क्या है, ग्लैंस पेनिस क्या है, कॉर्पोरा कवर्नोसा क्या है। अब जैसे कि तुम ही देख लो, इस पेनिस के अंदर से एक पाइप होती है, ये पाइप ऐसा रहती है, इस पाइप का नाम क्या है, यूरेथ्रा, यही है यूरेथ्रा, याद रखना अच्छे से। ठीक है, तो ये सब आपको अच्छे से याद होना चाहिए। अगर आपको ये सब अच्छे से याद नहीं तो आपको समस्या आ जाएगी। और आपको पता है एमएचटी सीईटी के लिए ये काफी नहीं है, बहुत ज्यादा काफी है। आप इससे नीट क्रैक कर सकते हो जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, समझ रहा है, इतना डिटेल में पढ़ा रहा हूं, एक एक छोटी से छोटी चीज लिखवा के दे रहा हूं। अब कोई मूर्ख होगा लड़का जो इसमें ध्यान नहीं देगा। एमएचटी सीईटी चिंदी चीज हो जाएगी अगर तुम ये सब याद कर लोगे। ये सब अगर तुमको याद, तुमने याद कर लिया ना, ये सब चिंदी चीज हो जाएगी। आपको मालूम है क्या चिंदी चीज, चिंदी बोले तो एकदम आसान, इससे आसान कुछ है ही नहीं, एकदम चिंदी हो जाएगा। जो मैं ये पढ़ा रहा हूं ये सीईटी प्लस क्लास ट्वेल्थ सबके लिए है। यही syllabus same to same class twelfth में का सीईटी में भी आने वाला है। ठीक है, तो याद रखो इस चीज को। ठीक है, चलो चेतन सोनावणे पूछता है डाउट है सर, डाउट है सर, सर जिसको एक ही टेस्टिस है उसका क्या होगा, रिप्रोडक्शन के वक्त क्या वो बेबी प्रोड्यूस नहीं कर सकता? जिसको एक है तो प्रोड्यूस करेगा ना, क्यों नहीं करेगा? अरे भाई एक टेस्टिस रहे चाहे दो टेस्टिस रहे, काम तो दोनों का सेम है ना, दोनों के दोनों सेम काम करेंगे ना, क्या टेंशन है। कोमल कहती है सर कॉपुलेशन क्या होता है? हे भगवान, कॉपुलेशन पूछ रही है, कॉपुलेशन क्या होता है? तो चलो मैं बताता हूं कि कॉपुलेशन क्या होता है। कोमल बेटा तुम बहुत ही कोमल हो, तुम्हें कॉपुलेशन ही नहीं पता है। तो अब मैं बताता हूं, देखो पढ़ाई लिखाई और, और क्या होता है उसके बाद, <laughs> ओजस राजपुरोहित कहता है मैं बताऊं क्या भैया, बड़ा बताने का मन है तुम्हारा, ठीक है, खेल कूद, हाँ सही बात है भाई। <laughs> श्रुति कहती है बताओ अब, अरे रहने दो यार, तुम मरवाओगे क्या हमको, ठीक है ठीक है, नहीं ये कोई बीमारी नहीं है अंजलि, ओके ठीक है, नहीं नहीं बीमारी नहीं है, एक एक टेस्टिस भी रहेगा ना तो भी सब कुछ होता है, टेंशन मतलब, ठीक है। चलो फोर स्किन क्या होता है, हाँ ये बच्चा ये कैसे बताऊंगा यार, ये तो प्रैक्टिकल करके बताना पड़ेगा, ठीक है चलो कोई ना, यहां देखो भाई बताता हूं, सुनो ध्यान से जरा अच्छे से। फोर स्किन मतलब जो ये पेनिस के बाहर एक स्किन होती है जो ऊपर नीचे ऐसे हो सकती है, that one is the foreskin, बस उतना ही, it is all for sensation and किसी और काम के लिए नहीं होती वो, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। चलो तो यहां तक हमने सारी चीजें पढ़ी, और आगे पढ़ना है क्या, या किसी बच्चे को ऐसा लग रहा है कि बोरिंग हो रहा है, किसी को बोरिंग महसूस हो रहा है, किसी को भी अगर ऐसा लगता रहेगा कि बोरिंग हो रहा है भैया, तो एक्सटर्नल जेनिटालिया के बाद इंटरनल फिर कल शुरू करूंगा, बट मेरा मन तो है कि मैं आज ही पढ़ाऊं, क्योंकि अपने को सिलेबस कवर भी करना है ना, तो मैं तो चाह रहा हूं कि मैं आज कवर करूं, तो आज पढ़ाऊं कि कल पढ़ाऊं, मेरा पूरा मन है कि मैं आज पढ़ाऊं, तुम्हारा मन क्या कहता है वो बताओ, तुम्हारा मन क्या कहता है। तनुजा गायकवाड़ प्लीज पढ़ाई में ध्यान दो, तुम्हारा मन क्या कहता है, ठीक है बताओ, आज पढ़ेंगे। चलो तो शेयर करो फिर एक बार, चलो सब लोग फटाफट एक बार, और इंस्टाग्राम में हैशटैग लिखोगे ना, hashtag concept batch by new Indian era, hashtag new Indian era लिखोगे कि नहीं लिखोगे? लिखोगे ना सब लोग? मैं कितना छोटा हो गया था, थोड़ा बड़ा हो जाता हूँ यार, कब तक छोटा रहूंगा मैं, ठीक है ओके। तो सब लोग हैशटैग न्यू इंडियन एरा लिखना जाके अच्छे से, फिर पढ़ते हैं। चलो ठीक है, इंटरनल जेनिटालिया भी अपन पढ़ेंगे आप, क्योंकि इंटरनल जेनिटालिया थोड़ा हार्ड है और वर्ड इसमें बहुत बड़े बड़े हैं, तो बाद में ना कहना कि भैया बहुत हार्ड हो गया, शब्द याद नहीं हो रहे हैं, ठीक है। चलो अब मैं पढ़ाना शुरू करूंगा, ठीक है। चलो सो लेट्स बिगिन, शुरू करते हैं फटाफट, ठीक है। चलो आज इंस्टाग्राम में शाम को लाइव आऊंगा, सब बच्चे मिलना वहां पे, ठीक है, सब लोग मिलना, सब लोग, मजा आएगा आज वहां पे, हम धमाका मचाएंगे, ठीक है। लेट्स बिगिन। एक कहता भैया सिर्फ ओरली बताओ, वो भी हिंदी में, इंटरनल जेनिटालिया ओरली बताऊं, समझ पाओगे? इतनी हिम्मत है तुम्हारे अंदर? चलो ठीक है, नहीं समझेगा यार क्योंकि वो सब करके दिखाना पड़ेगा। देखो यहां पे आ जाओ सब बच्चा लोग, अभी थोड़ा सा इस डायग्राम को थोड़ा समझते हैं। ये इंटरनल जेनिटालिया का डायग्राम है, देखो प्लीज ध्यान दो अच्छे से, please please please, hello everyone, please ध्यान दो। अब सब बच्चों का फोकस यहां होना चाहिए। देखो तो स्क्रोटम जो है यहां पे, प्लीज सब बच्चे ध्यान दो, हमारी शुरुआत इस टेस्टिस से होगी, टेस्टिस से हम शुरू करेंगे, फिर एपिडिडाइमिस, फिर वैस डिफरेंस, वैस डिफरेंस के बाद इजैकुलेटरी डक्ट। सबके सामने नंबर लिख देता हूं जिससे कि तुम सबको समझ में आए कि हम कैसे कैसे पढ़ेंगे। सबसे पहले टेस्टिस, दूसरा एपिडिडाइमिस, उसके पहले भी बहुत सारी चीजें आएंगी, फिर तीसरा वैस डिफरेंस, चौथा इजैकुलेटरी डक्ट, फिर उसके बाद कुछ ग्लैंड जैसे seminal vesicle, prostate gland, Cowper's gland, ये सब एक ही बार में पांचवें नंबर में आ गए। फिर उसके बाद जरा यहां ध्यान दो सभी बच्चे, सब बच्चे, फिर आएगा यूरिनोजेनाइटल डक्ट जो छठवें नंबर में आएगा, फिर उसके बाद सातवें नंबर में आएगा पेनिस, और ये खत्म। इस तरीके से हम लाइन टू लाइन पढ़ने वाले हैं। मतलब कि अगर मैं स्पर्म के बारे में बताऊं ना तो कैसे पढ़ेंगे अपन जानते हो? शुरुआत स्पर्म यहां बनता है, यहां से निकल के इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से ऐसे बाहर आता है, समझा? कुछ ऐसे स्पर्म हमारा प्रोड्यूस होता है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो मैं तुम्हें क्या कह रहा हूं? कुछ इस तरीके से स्पर्म प्रोड्यूस होता है। बस यही चीज हमें सीखनी है यहां पर। चलो ठीक है, शुरू करते हैं अब, लेट्स बिगिन। तो अब सब बच्चे पेज नंबर 20 में आ जाओ, हर एक बच्चा पेज नंबर 20 में आएगा और हम शुरू करने जा रहे हैं इंटरनल जेनिटालिया। क्या शुरू करने जा रहे हैं हम? कहां गया इंटरनल जेनिटालिया? हम किसके बारे में शुरू करने जा रहे हैं? Internal genitalia. External genitalia exam में 3 मार्क्स को आता है। पेनिस अगर अकेले को आएगा 2 मार्क्स को, स्क्रोटम भी अकेले को 2 मार्क्स को, ठीक है। इंटरनल जेनिटालिया का टोटल वेटेज 5 मार्क्स है, इसमें से सिर्फ टेस्टिस 3 मार्क्स को आ सकता है। एक्सेसरी डक्ट के बारे में पूछा वो भी अकेले को 3 मार्क्स में आ सकता है, ये भी 3 मार्क्स को आ सकता है, लेकिन कोई एक ही क्वेश्चन आएगा, है ना, पर सबका वेटेज 3-3 मार्क्स का है, कोई एक ही क्वेश्चन आएगा लेकिन 3 मार्क्स का कोई भी आ सकता है। अगर एक्सटर्नल जेनिटालिया के बारे में पूछा तो 3 मार्क्स, और अगर उसके अंदर सिर्फ पेनिस के बारे में पूछा तो 2 मार्क्स, स्क्रोटम पूछा तो 2 मार्क्स। एग्जाम के लिए मैंने वेटेज भी बता दिया कि टॉपिक का वेटेज क्या है। टॉपिक बहुत बड़े बड़े हैं और इंपॉर्टेंट हैं। चलो तो अब हम शुरू करने जा रहे हैं internal genitalia, genitalia, internal genitalia. तो इंटरनल जेनिटालिया के अंदर, इंटरनल जेनिटालिया के अंदर 3 सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। पहली इंपॉर्टेंट चीज क्या है? सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज टेस्टिस। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? एक्सेसरी, एक्सेसरी डक्ट। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? एक्सेसरी ग्लैंड। ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से, ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। लेकिन ये तीसरी इंपॉर्टेंट चीज मैं अभी नहीं लिखूंगा, मैं देख तुम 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 सब देखते जाओ मैं कब लिखूंगा इसको। उससे भी पहले एक्सेसरी डक्ट की बात करते हैं। एक्सेसरी डक्ट के अंदर बहुत सी छह चीजें हैं जिसे हम कहते हैं रीटे टेस्टिस। अब ये क्या होता है मैं अभी समझाऊंगा। रीटे मैं आपको इसलिए बार बार बता रहा हूं कि आप इसका नाम याद रख पाओ। रीटे टेस्टिस के बाद आएगा वैस इफरेंशिया, वैस इफरेंशिया। इसके बाद आएगा एपिडिडाइमिस। और आपको पता है एपिडिडाइमिस के तीन पार्ट हैं, एक है हेड, एक है बॉडी, और इनका नाम बहुत डेंजर है, हेड बॉडी और टेल का, आगे बताऊंगा अभी नहीं बताऊंगा, ठीक है। फिर एपिडिडाइमिस के बाद वैस डिफरेंस, वैस डिफरेंस आएगा, और इसके भी बाद वैस डिफरेंस के बाद इजैकुलेटरी डक्ट आता है, इजैकुलेटरी डक्ट, नाम प्लीज याद कर लो। और गाइस इसी इजैकुलेटरी डक्ट के अंदर, इसी इजैकुलेटरी डक्ट के अंदर हमारा तीसरा पार्ट जो है इंटरनल जेनिटालिया का एक्सेसरी ग्लैंड, ये आता है। मैं आपको अभी सब समझाऊंगा, ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। और सबसे लास्ट पार्ट है यूरेथ्रा, यूरेथ्रा ये हमारे इसी का पार्ट है। यहां तक कि अब डिटेल में बातें समझ में आ गई सबको, इतना डिटेल में बता रहा हूं, कोई देखो टॉपिक का कोई भी पार्ट मैंने इधर उधर किया ही नहीं है, सब लाइन से बता रहा हूं। सैंडी गेमिंग वाईटी सर टेंथ की वीडियो कब आएगी? टेंथ की वीडियो आज आएगी, आज आफ्टर दिस लेक्चर मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। तो इंटरनल जेनिटालिया में तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं, याद रहेगा सब लोग अच्छे से। Tanuja Gaikwad is saying but मेरी क्या गलती है, आ, मैं लेक्चर देख रही थी और वो कुछ गलत बोला। ए भाई क्यों रे, तुम लोग लड़कियों को क्यों गलत बोलते हो? प्लीज ऐसा मत करो ना, मैं खुद ही तुम्हें हंसाता हूं ना, मजाक मस्ती मैं खुद ही करवाता हूं, still you are doing this wrong thing, what is going on this one. किसी भी गर्ल्स को गलत बोलना अच्छी चीज है, यही ये मैं तुमको ये सिखाता हूं, तुम किसी भी लड़की को ऐसे गलत बोलो, जस्ट इमेजिन अगर तुम्हारी बहन को या तुम्हारी मम्मी को कोई कुछ बोलेगा तो अच्छा लगेगा, तुम उसका थोबड़ा बिगाड़ दोगे ना, तो वो भी किसी की बहन रहेगी ना यार, उसको तुम ऐसे रॉन्ग चीज़ें या फिर कभी भी कुछ भी प्रपोज करोगे, कभी कुछ गलत बोलोगे, इतना ही उठ रहा है तो फिर शादी कर लो जाके जल्दी से। अभी और क्या बोल सकता हूं मैं? मम्मी पापा को बोलो मम्मी पापा पढ़ाई लिखाई नहीं करनी, उठ रहा है हमारा, हमारी शादी करा दो। नहीं, लेकिन तुम गलत क्यों बोलते हो किसी इंसान को, यहाँ पे रॉन्ग चीजें क्यों बोलते हो? प्लीज मत बोलो ना यार, मतलब बुरा लगता है मुझे तो, सही में बुरा लगता है। मैं, मैं फिर कुछ भी बोल दूंगा तो मैं फिर तुम्हें बहुत बुरा लगेगा, और सोशल मीडिया है, तुम फैलाओगे बातों को, और मुझे इस चीज़ का बिल्कुल भी डर नहीं लगता। बट प्लीज़ ऐसा देखो, मस्ती करो ना, गर्ल्स भी मस्ती करने को रेडी हैं, they are also doing, they are also enjoying, but ऐसे नहीं कि तुम रॉन्ग बोल के देन मस्ती करो, ये अच्छी चीज़ नहीं है। ये, ये कैरेक्टर को दाग लगता है, कैरेक्टर को प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। बाकी तुम, वो खुद भी हंसती हैं, वो खुद भी मस्ती करती हैं, क्यों ऐसा तुम मजाक पे ले रहे हो? ऐसा मत करो प्लीज, हाथ जोड़ो तुम्हारे सामने, ऐसा क्यों करते हो? ठीक है, ध्यान रखो अच्छे से प्लीज। हाँ, तो ऐसे ही फालतू काम बिल्कुल मत करो कि किसी को हर्ट हो, किसी को दुखी करके तुम उससे प्यार की एक्सपेक्टेशन कैसे कर सकते हो, बिल्कुल भी नहीं, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। तो ऐसा कुछ मत करो, थोड़ा सा फोकस करो। और इलेवेंथ वेस्ट हो गया तो मैं तो खुद ही करवा रहा हूँ सब, पूरा पूरा एक एक चीज डिटेल में बता रहा हूँ, इसमें इलेवेंथ की कोई जरूरत ही नहीं है, पूरा इलेवेंथ भी कवर करके दे रहा हूँ यहीं पर, एक भी टॉपिक ऐसा है जिसको डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, still you are doing wrong thing. चलो कंटिन्यू करने दो, अभी टाइम पास नहीं करते। ग्यारहवीं बर्बाद गया, ये तुम्हारी गलती है, तुम इसको ना, तुम अपने ढाल बना रहे हो, कम मार्क्स आएगा पापा मम्मी को बोलेगा पापा मम्मी ग्यारहवीं बर्बाद गया था, ये नहीं देखते Prashantbhaiya डिटेल में एक एक चीज सब पढ़ा के दे रहे हैं। फिर तुम बोलोगे Prashantbhaiya रिस्पेक्ट नहीं करते बच्चों की। मैं खुद इतना तुम्हारे दोस्तों जैसे रहता हूं, तुमसे फ्रेंड जैसे रहता हूं मैं, और एकदम एक एक चीज मस्त चिल मार के पढ़ाता हूं। तुम मेरे देखते हो मैं कैसे चिल मार के बोल देता हूं सब कुछ, डरने विरने का नहीं, क्यों शर्माने का, सबको है, सबको सब लोग जानते हैं, सब कुछ है, क्या के लिए शर्माने का, बताने का ना बिंदास, क्या के लिए टाबू सब्जेक्ट बना के रखने का। बट हाँ, किसी के रिस्पेक्ट में प्रॉब्लम दोगे तुम तो अच्छी बात नहीं है, वो गलत है, उसके खिलाफ एकदम। चलो वापस आ जाओ टॉपिक में, अभी छोटा हो जाने दो मैं, ठीक है। चलो अब यहां ध्यान दो सब लोग, नाउ लिसन केयरफुली। तो हाँ, इंटरनल जेनिटालिया के अंदर तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीजें। पहली बात क्या है हमारा, टेस्टिस, एक्सेसरी डक्ट और एक्सेसरी ग्लैंड, ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो सबसे पहले अब हम सीखने जा रहे हैं टेस्टिस के बारे में। मैंने आपको पहले ही बोला ना कि हम पहले शुरुआत कहां से करेंगे, टेस्टिस से। कहां से शुरुआत करेंगे हम, टेस्टिस से शुरुआत करेंगे। कहां से शुरुआत करेंगे, टेस्टिस से शुरुआत करेंगे, ठीक है। चलो तो सबसे पहले अब हम सीखेंगे टेस्टिस के बारे में कि टेस्टिस क्या होता है, कैसा होता है, सब कुछ टेस्टिस के बारे में, एवरीथिंग जो जो भी हमें मालूम है। तो ए पॉइंट डालता हूं और इस यहां पे लिखता हूं टेस्टिस। चलो टेस्टिस के बारे में डिटेल में सीखने जा रहे हैं, एग्जाम में अगर ये आएगा तीन मार्क्स को आएगा, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। तो टेस्टिस कैसा होता है, सबसे पहला पॉइंट कि it is pair and mesodermal.
इन ओरिजिन। कैसा होता है ये? मीसोडर्मल इन ओरिजिन। मीसोडर्मल बोले तो क्या? तो आज बात करते हैं, हम इंसानों के अंदर जर्म लेयर होती है और वो तीन तरीके की होती है। पहली है, सबसे इंपॉर्टेंट है, इंडोडर्मल लेयर, फिर मीसोडर्मल लेयर, इसके बारे में हम इसी चैप्टर में आगे डिटेल में पढ़ेंगे, फिर एक्टोडर्मल लेयर। याद रखना, हाँ, इस चीज को याद रखना, बाद में मैं तीनों चीजों के बारे में बताऊंगा अच्छे से। जर्म लेयर, मैं जर्म सेल की बात नहीं कर रहा, जर्म लेयर तीन तरीके की होती है, जिसमें से टेस्टिस मीसोडर्मल लेयर होता है, हमारा हार्ट भी मीसोडर्मल लेयर होता है, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। अच्छा, हमारे टेस्टिस का लोकेशन क्या है? लोकेशन क्या है हमारे टेस्टिस का? लोकेशन बोले तो कहां फॉर्म होता है? तो फॉर्म्ड इन, अभी अभी सिखाया था ना, फॉर्म्ड इन एब्डोमेन। और तुम मुझे आंसर दो कि जो एब्डोमेन होता है इसमें कौन सी कवरिंग होती है, तो मैं लिख के देता हूं, एब्डोमेन में पेरिटोनियल कवरिंग होती है। अब याद रखना, जब हमारा टेस्टिस एब्डोमेन में बनता है हम मेल लोग का, और एब्डोमेन जो पेट होता है इसके ऊपर पेरिटोनियल एक कवरिंग होती है बाहर। तुम जब पेट को फाड़ोगे ना तो ये चमड़ी फाड़ने के बाद अंदर एक और लेयर आएगी, उसे पेरिटोनियल कवरिंग कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। हाँ चलो, अब हम बात करेंगे during fetal life. Fetal life बोले तो जब बच्चा तीन महीने का मदर के उसमें होता है, तब through the inguinal canal, inguinal canal testis abdomen से स्क्रोटम में आता है। स्क्रोटम किसका पार्ट था? एक्सटर्नल जेनिटालिया का। मैंने पहले ही लिखवा दिया, बट फिर भी यहां लिखवा देता हूं। It is the external genitalia, सब लिख के दूंगा अच्छे से। External genitalia pouch like structure, pouch like structure. मस्त पढ़ाई में तुम मजा करो, फ्री में मिल रहा है सब कुछ। तो फीटल लाइफ में यानी कि जब बच्चा तीन से चार महीने का होता है, तो एब्डोमेन से स्क्रोटम में इंग्वाइनल कैनाल के थ्रू एब्डोमेन में बनता है टेस्टिस और वहां से स्क्रोटम में आ जाता है, ठीक है, याद रहेगा यहां तक, बहुत बढ़िया। चलो अब हम बात करेंगे इसके डायमेंशन की। तो डायमेंशन बोले तो टेस्टिस का डायमेंशन यानी कितना लंबा चौड़ा कितना छोटा होता है, उसी की बात चल रही है, ठीक है। तो इसका डायमेंशन अगर बोला जाए तो पहली बात लॉन्ग कितना होता है, लॉन्ग अगर बोला जाए तो चार से पांच सेंटीमीटर। चलो पहली चीज हो गई। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि कितना सेंटीमीटर वाइड होता है ये, तो वाइड बोले तो कितना, मतलब है ना ऐसा चौड़ा, तो ये दो से तीन सेंटीमीटर, यहां लिख देता हूं, दो से तीन लिखने का है, दो से तीन सेंटीमीटर। हाँ, फिर इसके बाद थिकनेस कितना होता है, ये कितना मोटा होता है, तो थिक अगर बोलेगा तो, तो तीन सेंटीमीटर की इसकी थिकनेस होती है, ध्यान रखना इस चीज को अच्छे से। तो ये जो मैंने यहां पे लिख दिया है, ये मैंने क्या लिखा, डायमेंशन, और जिसके ऊपर एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन आता है। समझा कि नहीं समझा मैं क्या बता रहा हूं, इस बात को याद रखो। तो ये टेस्टिस के बारे में तीनों बातें मैंने आपको बता दी, समझा अच्छे से मैं क्या कह रहा हूं? टेस्टिस के बारे में मैंने तीनों बातें आपको बता डाली, समझा कि नहीं समझा? अच्छा, टेस्टिस का शेप कैसा होता है, तो यहां पे लिख देना ओवल इन शेप। ओवल बोले तो कैसा, जैसा बॉल होता है वैसा, ठीक है, ध्यान रखना। चलो, तो कैसा होता है, ओवल इन शेप, याद रहेगा सब बच्चों को? सब बच्चों को याद रहेगा यहां तक? निशांत ठाकुर कहता है भैया कल लेते हैं ना इस चीज को, ठीक है फिर चलो बंद कर देता हूं, वैसे भी डेढ़ घंटा हो गया है तो फिर कल लेते हैं। मैं कुछ ज्यादा ही डिटेल में पढ़ा रहा हूँ ना, इसीलिए टाइम कंज्यूमिंग है ना, है ना, कुछ ज्यादा ही डिटेल में पढ़ा रहा हूँ ना मैं, टाइम कंज्यूमिंग इसीलिए लग रहा होगा। चलो ठीक है कल पढ़ाता हूँ, अब मैं थोड़ा फटाफट लूंगा, ठीक है। हाँ अंजलि बहुत बढ़िया, अंजलि कहती है sir scrotum act as a thermoregulator, ये सेंटेंस समझाओ ना प्लीज, ऑल्सो आप नोट्स में मेंशन करना भूल गए। थर्मोरेगुलेटर, अरे भाई टेम्परेचर को रेगुलेट करता है ये, जिस जितनी हमारी बॉडी का टेम्परेचर होता है ना उससे कम टेम्परेचर चाहिए रहता है, इसीलिए इसको हम थर्मोरेगुलेटर कहते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। चलो तो क्लियर है यहां तक की सारी बातें सब बच्चों को? कल लूं क्या इसके आगे? अभी कितना घंटे का लेक्चर हो गया भाई, एक घंटा तीस मिनट का लेक्चर ऑलरेडी हो चुका है, तो अपन कल पढ़ते हैं। तो यहां तक सब याद रखो, हाँ टेस्टिस के बारे में सब याद रखो, टेस्टिस के बारे में सब याद रखो, ठीक है। टेस्टिस क्या चीज होती है इसके बारे में सब बच्चे याद रखो, बाकी के चीजें कल पढ़ेंगे। चलो फिर अब कल पढ़ते हैं। आह, थक गया यार मैं भी, डेढ़ घंटे से लेक्चर ले रहा हूँ ना, इसके पहले टेंथ का रिकॉर्ड किया था इसलिए। चलो ठीक है, तो अब किसी को कोई डाउट है? कल ले क्या? ठीक है चलेगा ना, डेढ़ घंटे का वैसे भी लेक्चर हो गया है। तो टेस्टिस तक हम, टेस्टिस क्या होता है हमने सीख लिया है। कल वापस से यहीं से शुरू करूंगा, कल वापस से मैं यहीं से शुरुआत करूंगा, ठीक है। तुम सब बच्चे टेंशन मत लो। तो फिर मैं एक काम करता हूं, सब लोग ध्यान दो जरा अच्छे से, मैं क्या बता रहा हूं तुम लोग को। मैं एक काम करता हूं कि मैं ना जो नोट्स है ना इसकी, ध्यान दो जरा अच्छे से, जो नोट्स है ये नोट्स भी तुमको कल ही दूंगा फिर मैं, चलेगा ना, क्योंकि इसके आगे और लिखूंगा तो आधी अधूरी नोट्स क्यों देने का, कल भी इसी के आगे नोट्स दूंगा फिर, चलेगा ना, फिर कल दूंगा, कल का लेक्चर जब होएगा ना उसके बाद नोट्स मिलेगी, चलेगा कि नहीं चलेगा? अब बोलो यार, थक गया मैं इतना एक तो, बोलो सब लोग।
चलेगा ना सब लोगों को? क्लियर है? ओके फाइन, ओके ठीक है, चलेगा। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, नोट्स मिल जाएगी, टेंशन मत लेना। चलो दे देता हूँ, नोट्स दे देता हूँ, तुम लोग को रिवाइज भी करना रहेगा ना, तो नोट्स दे देता हूँ। चलो ठीक है, तो अब सब बच्चे अभी थोड़े टाइम में अजय सर का लेक्चर शुरू होगा, तब तक नाश्ता पानी पी लो। देखो अब पढ़ाई बहुत मेहनत से करनी पड़ेगी, यूनिट टेस्ट हमारा बहुत खराब गया है रे भाई, सेमेस्टर खराब नहीं होना चाहिए, इसीलिए तो न्यू इंडियन एरा ने कॉन्सेप्ट बैच लाया है और हर चीज को डिटेल में और अच्छे से कवर कर रहा है। आज wave optics chapter seven physics का होगा, अजय सर लेक्चर लेंगे, लेक्चर शेड्यूल कर दिया है पहले से ही, तुम सबको लेक्चर में अटेंड करना है और अपने सारे दोस्तों को शेयर भी करो। शेयरिंग इज केयरिंग इंपॉर्टेंट है, थोड़ा तुम तो सपोर्ट करो, फ्री में इतना कुछ मिल रहा है और क्या चाहिए तुमको यार, तो थोड़ा सपोर्ट करो और शेयर करो। सर लेक्चर लेंगे, उनके लेक्चर में अच्छे से बैठ के सब लोग पढ़ाई करना, ठीक है। और हाँ, लॉग टेबल का वीडियो मैं खुद बनाऊंगा, तो मैं शायद कल से तुमको लॉग टेबल का वीडियो देना शुरू करूंगा, जिसमें फिजिक्स और CHEMISTRY के कैलकुलेशन प्रॉब्लम आती है ना, Prashantbhaiya के मेथड से पढ़ेंगे लॉग टेबल। और इंस्टाग्राम में टैग किया करो, स्टोरी रखा करो यार, थोड़ा सा स्टोरी रखो, अपने वीडियो का लिंक डाला करो, सब कुछ किया करो, मजा आएगा, ठीक है। और कोडिंग थोड़ा जल्दी स्टार्ट करूंगा सरफराज खान, टेंशन मत लो। चलो ठीक है, so okay Aman Gupta, bye bye Amisha, bye प्लेनिस्ट, bye Suraj, Suhani, Anita, bye Komal, bye Aman, Sarfaraz, bye Anita, bye everyone, Siddharth, Prithviraj, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो एक लड़का कुछ तो कह रहा है, दैट्स सुनो good, slow speed makes concept clear. Okay Prithviraj ठीक है, थैंक यू, चलेगा, मैं फिर इसी स्पीड में लूंगा। शिवानी, नरेश, दुर्गेश, प्रसाद, दामिनी, रॉय, बहुत बढ़िया, सुजल, प्राची, कमलेश, मासूम, वैष्णवी, कॉन्ग्रेचुलेशन टू एवरीबॉडी। चलो ठीक है, तो मैं चलता हूँ, मेरी जुल्फे खराब हो गई। उड़े जब जब जुल्फे तेरी, उड़े जब जब जुल्फे तेरी, कवारियों का दिल मचले, ओ जिंद मेरी ये, ला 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 ला। <laughs> चलो ठीक है, आज इंस्टाग्राम के लाइव में मिलेंगे अपन। तो bye bye, take care, love you a lot, bye bye. अच्छा गाना बजाऊं क्या? अलेक्सा, उड़े जब जब जुल्फें तेरी, ये गाना बजाओ।
Amazon Music पर ये रहा Mohammed Rafi, Asha Bhosle and O P Nayyar का उड़न जब जब जुल्फे तेरी।
ना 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 ना। भाई बहुत ही मस्त गाना है, बहुत ही प्यारा गाना है ये, सीरियसली बहुत ही मस्त गाना है। अब जल्दी गाना शुरू करो वरना कॉपीराइट आएगा मेरे को।
अभी गाएगा, रुको। हाँ मैं कॉपीराइट नहीं आने दूंगा, मैं बीच बीच में बोलते रहूंगा। <laughs> ओ उड़े जब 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 जुल्फे तेरी हो, उड़े जब जब जुल्फे तेरी, उड़े जब जब जुल्फे तेरी, कंवारियों का दिल मचले, कंवारियों का दिल मचले, जिंद मेरी है। अलेक्सा बंद हो जाओ, चिकने चेहरे याद नहीं आएंगे, कॉपीराइट मिल जाएगा, ठीक है। <laughs> लड़का लड़की बोलती है उड़े जब जब जुल्फे तेरी, कंवारियों का दिल मचले, तो लड़का गाता है और जब जब तेरे चिकने चेहरे। <laughs> इनको रिप्रोडक्शन सिखाना पड़ेगा। <laughs> बहुत ही जुल्फे और चिकने चेहरे देख रहे हैं लोग। चलो ठीक है, कोई ना। So bye bye, take care, love you a lot, always be happy and enjoy your life. Find interest in everywhere, in subject, in मस्ती, इन कॉमेडी, एवरीवेयर। मस्त खुश रहो, ऑलवेज बी हैप्पी, चिल मार के रहो, पढ़ाई में ध्यान दो, हमेशा मेहनत करो और आगे बढ़ो और जिंदगी अच्छे से जियो, खुल के, खुशी के साथ, ठीक है। मेरा ऐसा फितरत है हमेशा खुश रहने का, फर्क नहीं पड़ता, टेंशन विंशन सैडनेस बिडनेस नहीं रखने का, और मेरे साथ जो रहता है वो भी खुश एकदम, है ना, मस्त बिंदास रहने का। So bye bye, take care, love you a lot. मिलेंगे कल के लेक्चर में, कल पढ़ेंगे इंटरनल जेनिटालिया के बारे में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।